हेलो वेल्कम बैक टू एक्जाम गुरुजी बाइविन सर इस नए वीडियो में हम कबर करने वाले हैं सामान निग्ञान के 900 तांड़ो प्रस्नों को गाइज यह हमारी क्लास होगी और आपको बता दें कि अगर आप इन 900 को अच्छे डंग से देख करके अच्छे डंग से पढ़ लेते हैं तो गाइज में 100 पाइंट बाइब करता हूं कि अगर आपका कोई भी गवर्न्मेंट जॉफ हो या गाइज अगर आप किसी भी गवर्न आपकी त्यारी करते हैं जिसमें भी सामान गयान आप से जादा तो नहीं गए तो इतना जरूर करोंगा कि अगर 100 कोईशन आपके अक्साम में आते हैं जी के तो गाइस कम से कम 50 कोईशन तो आपका इस वाला है यहारे कोईशन आपकि सेलेक्ट धैट कोईशन इन जो भी पूछे गए वही questions मैं आपके लिए लेगा रहा हूँ ठीक है तो आप इस class को एक समय में पूरी class को देख लीजएगा मतलब कहने का यह है कि आप guys अगर अभी class शुरू किये हैं तो time निकाल करके class देखिएगा अगर guys आप एक साथ बेट करके class देखते हैं पूरी class देखते ह लेकिन अगर आप एक साथ class को देखते हैं तो वो guys कुछ अलगी बहतर ही होता है तो आप class को एक अच्छे डंग से देखिएगा और मैं आपको बता दूँ कि class खत्म होने के अंत में आपको अपना feedback जरूर देना है कि हमारी मेहनत आप सभी को कैसी लग रही है ठीक है फिला क्लास में कम से कम 5000 से यदिक views आ जाएंगे कहने का मतलब है जिए 5000 से यदिक बच्चे देख लेंगे तब इस class की PDF आपको मिलेगी ठीक है और class की PDF फिरी में मिलेगी कोई भी सुलक आप से नहीं ले जाएगा तो चलिए आज किस class के शुरुबात करते हैं एक वीडियो में हम 900 questions को cover करने वाले हैं चलिए शुरू करते हैं देखो अगर आप इस class को अभी live देख रहे हैं तो मैं आपसे request करना चाहूंगा chatting बिल्कुल भी बंद कर दीजिए कोई भी chat नहीं करेगा और class को cable आपकी जो गाई से आखे हैं यह आपकी जो नजर है यह screen पर होनी चाहिए हार अगला question है आपके सामने question number two क्या कह रहा है कि हमारे सौर परिवार में कुल कितने ग्रहे हैं सही answer हो जाएगा आपका आठ ग्रहे कौन कौन से हैं बुद्ध सुक्र प्रतवी मंगल ब्रहस्पत सनी अरुन और वनुन यह गाईस आठ ग्रहे हैं जो कि हमारे सौर मंदल में इस दिगराख काती हो ठीक है तो आप यह भी याद कीगा अगला है कि भारत की डीजल इंजन भी निर्मारी काई जिने आप डीजल लोकोमोटिव वर्कर्स काते हो यह भारत में कहां परिस्चित हैं सही answer हो जाएगा वह हो जाएगा वारांसी में जो बीडियर यहां पर वारां जामा किसकी क्यूर्थी है राइड अंसर हो जाएगा फिर दोसी की अगला मडीपुर की राजधानी कौन सी है राइट हो जाएगा आपका इंपात और मैं एक बात आपको और बता दूं कि इस क्लास में गाईश हम आपके हर इक चैप्टर से इतिहास से भी आपके कोईसंस से भी लिए गए हैं इंडिन एकोनामिक से भी लिए गए हैं आपके पॉलिटी से भी तो आपके लिए ही के मैंने आपको बताया ही जियोग्राफी से भी कोईसंस आपके लिए गए हैं आपके गाईस बीवित से कोईसंस लिए गए हैं इसके लिए मेरे पहरी भाई हमने साम पूर्टगालियों से कबाजात करवाया गया था राइट हुजाएगा आपका 1964 में अगला की अनुक्षे 370 भारत के किसराजी में लागू था राइट हुजाएगा आपका जम्मु कस्मीर में अगला आपकी कौन सी नदी महाराष्ट के नासिक से निकलती है राइट हुजाए पूछा जाता है कि नासिक किस नदी के किनारे इस्थित है तो यह दहिए गया और आपके सामने मेरी प्यारी भाई question आपसे क्या कहरा है कि प्लासी करल यूद जो हीए कब गवा राइट हुजाएगा आपका सन 3757 में अगला कि खैवर दर्रा कहां है तो राइट हुजाएग कउंग्रेस के स acost片 कौंन राइट हुजहएगा एवोहूम जो हैं घारती राष्वरोश्टी कॉंग्रेस के सस्दापक रही मेरे बाई एक बात और याद रखेगा कि जो भारती राष्वरोश्टी कोंग्रेस की मुठ राजबो पढ़ा चारी हैँ अग लाइंग वह संही प्राइज युछतर के में बोहची पदार्थ किस已 परेंगे हम साथूदकी पत्ति रेस्न के गड़े का जो यह सेड्र साली के दौरा करवाया था आप से पूछा जा सकता है हैं आड लिए यह किस ने लिखा ये मेरी बतन के लोगों आपने सुना भी होगा है ना बहुत ही गाईस बेहतर गाना है बहुत ही अच्छा सौंग है सुन करके बहुत ही अच्छी फीलिक आती है तो ये मेरी बतन के लोगों ये देश भक्त गीत जो है या प्रदीब के दोरा लिखा गया है अगला कुशन आप दाब है यह किस से मापा जाता है तो यहाँ देखेगा मेरी प्यारे भाई वैरो मीटर से मापा जाता है हाला कि question number 20 आपका यही पूछा गया कि वायू मंडली यह दाब यहाँ पर दाब लिखा है तो डी टाइविंग मिश्टेक है माफ करना वायू मंडली यह दाब मापने का पैमाना कहुं साहर राइट हो जाएगा आपका बायरो मेटर ठीक है तो जो बीडियर प्यारे भाई यहाँ पर बता रहें बायरो मेटर बिलकुल राइट हो जाएगा अगला आपके सामने यह एक ऐसा सारा जो गंगा नदी के किनारी पर बसा है तो कन्योज हो गया कानपू पूर यह गंगा नदी के तड़ बसा हुआ सहर है ठीक है अगला कुश्चन आपसे क्या गयरा मेरी प्यारी भाई कि खरीव की फसल जो है यह कब काटी जाती है याद रखेगा यह नवंबर के प्राडम में काटी जाती है अगला की हिमानी यह फिर जिने ग्लैसियर काते हो यह बर्प का एक बहुत विसाल पेंड़ा है जो की हिमाल है परबत स्रेडी के सीड्स अस्थलों पर छाया रहता है जिने आप ग्लैसियर काते हो यह बात आप और याद रखेगा कि अगर आपसे पूछा जाता है कि ग्लैसियर जो है यह कहां से पिगलना शुरू होता है तो याद रखेगा यह लड़ा गया था 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच या युद लड़ा गया था आपसे पूछा जा सकता है क्वेशन जो ही आपके एक्जाम की पॉइंट अभी से बहुत जादा महत्पूर रहे अगला आपके सामने की फिल्म गांधी जो है इ अगला कुशन आपके सामने इसका अंसर आपको बताना है जापान पर परमारू बंजो है ये किस वर्स गिराया गया था राइट हो जाएगा आपका 1945 में या फिर 1945 में अगला की भागला इन अंगल बांध किस नदी पर इसी थै या दखेगा मेरी पहरी भाई ये 17 नदी पर इसी थै अगला की भारत का राश्टी पुस्प क्या है राइट हो जाएगा आपका कमल अगला की खिलारी जो गाईसे और धनराज पिल्ले हैं ये कौन से खेल से समंदित हैं सही हो जाएगा आपका हांकी ठीक है मेरी पहरी भाई आप एक बात और याद रखेगा अगर आप से सुरक्षा परिषयद में कुल कितने स्थाइस सद Death से होते हैं राइट हो जाएगा आपका कुल मिला करके 5 अस्थाइस सदेश होते हैं अगला आपके सामने कौन सा स्प्पेटा का असान वर्थमार में पाकिस्तान में हैं याद दखेगा मेरी पहरे बाई हराई शिंदु घाटि शबयता का असान है जो कि पाकिसान में है और अगर आपसे यह पूछा जाता है हलपा जो एक इस नदी के किनारे है तो यहां करेक्ट हो जाएगा आपका ख्वाजा मुईने दिन चिस्ति अगला किया एक ऐसा मुगल राजा था जिसने धार्मिक संप्रदाय में दीन ये इलाही की असापना की तो मेरी पैरी भाई दीन ये इलाही धर्मिकी असापना जो है ये अकबर के दौरा की गई ठी याद रखेग भारत का कोई राज्य असर जोंगे ये धर भायरुपर नहीए कोई ऊस्पेसियल राज्य कोई नीरब निरुपर नहीं रोते की उस्होंगे हो Net are the है ईए मोर्पी जोड़ता है और्पार केंद्रों और राजकर की राजदानियों को ठीके निसनल अको langपme अंगुर की पैदा वार À जो यह सब से जरूदा कहा होती है राइट हुआएगगा आपका नासिक में नासिक जो यह गोदा वरी के किया थेप हैं यह याद में रूस में साइव एरिया दुनिया भर में किसके लिए प्रिसिद्ध है राइट हुजाएगा आपका यहां पर हो जाएगा इसकी अतधिक ठंडी जलवायु के लिए अगला आपके सामने जो सहीद हुए थें वो थें मंगल पांडे ठीक है इन्होंने गाइज सबसे पहले इस करांती की निवरक की और एक बात आप और याद के गा कि मेरड़ से इसकी सुभात की गई थी इस उत्पात के लिए अलीगर मसूर है तो ताले के उत्पात के लिए अताला बनाने के लिए अलीगर जो है यह मसूर है एक बात आप और याद के गा कि अलीगर को ताला नगरी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि गाइस अलीगर में ताला बनाने का एक प्रमुक उद्योग है अटाशो सब्स्पी के बिद्रों में जहांसे की रानी लक्षमी भाई ने किसके सहयोग से गॉलियर में बिद्रों किया था राइट हुजाएगा आपका तात्या टोपे के सहयोग से करेक्ट क्या हुजाएगा माइडियर यहाँ पर तात्या टोपे के सहयोग से अगला की अंतिमोगल सासक बाहदूर साह जफर के मिरतियों कहां हुई थी राइट हुजाएगा तो आप इसको एक अच्छे डंग से देख लिजीगा अगला आपके सामने question इसको देखे कि महत्मा गांडी जी की पत्नी का नाम क्या था राइट हो जाएगा आपका कस्तूर्बा गांडी अगला आपके सामने amoeba में खुल कितने कोष्टिका या सैल होते हैं राइट हो जाएगा आपका एक कोष्ट का होती है इसी के वज़े से amoeba को एक कोष्ट की जन्तूबी या एक कोष्ट की प्राणी कहा जाता है नागलेंड भारत का एक विद्वत राज्जी कब बना राइट हो जाएगा 1963 में मेरी बैरी भाई अगर आपसे पूचा जाता है न अगलेंड की वासा है अगला की उत्तर पूर्व सीमांत रेलवे में सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन राइट हो जाएगा आपका माली गाओं का रेलवे स्टेशन अगला की मुक्य मंतरी की नियुक्ति कौन करता है सही अंसर हो जाएगा गवरेर्नर या फिर राज्यपाल म सही अंसर हो जाएगा वह जाएगा 36,000 किलो मेटर ये क्वेशन आपके अग्जाम में आ सकता है तो इससे याद रखीगा चेचक की ठीके की खोज जो ही किसके दौरा की गई थी सही अंसर हो जाएगा एडवर्ड जेनर की दौरा रेवीस की ठीके की खोज किसने की राइट ह प्राश्र अभी तरंगों की जो फ्रिकॉंसी है या विर्टी जो ही कितनी होती है सही एंसर हो जाएगा वह हो जाएगा 20,000 हाटस से अधिक याद रखेगा जो गाई सद्धोने की आवर्टी है इसको हम हाटस में वापते हैं और इससे हम एच जेट से परदाश्यत करते हैं या जब कर सालीजडी सेश्ट और इसके तापमान हमें साइक वल होती है कहां साड़ा जो कांसा तामबह और तीन से मिल करके बना होता है इसे कहां सा भाटु कहां जाता है ठीक है अगला कुछ्छे ने की जो गाइस दिलीप यहां पर दिलीप लिखा हुआ थोड़ी टापी मिस्टेक माफ करना दिलीप ट्रॉफी का समंध कि स्केल से राइट हो जाएगा आपका क्रिकेट से लगबग एक तिहाई सदिस्टों का चुनाओ जो है यह गाइज दो वर्स के बाद होता ही रहता है अगला है कि अमेरिकी राष्टपती का कारिकाल कितने वर्स का होता है याद केगा अमेरिकी राष्टपती का कारिकाल जो है गाइस चार वर्स का होता है और अपने हाई इंडिया में जो गाइस राष्टपती का कारिकाल है यह पांच वर्स का होता है हाली में जो नए राश्टपती बनी है वो कौन बनी है इसका आंसर आपको बताना है मेरी प्यारे में तरगला question आपके सामने है अयोध्या जो है ये किस नदी के किनारे है राइट हो जाएगा आपका वो हो जाएगा शरीयू नदी के किनारे है न और आयोध्धा तो आप सभी आये ही होंगे नहीं आये तो जरूर आना एक बार अगला है आपके सामने परमाडु बम्जोहे ये किस शिद्धान पर कारे करता है राइट हो जाएगा माइडे फ्रेंड्स वो हो जाएगा नाव किये विखंडन के आधार पर विद्धारा की इकाई कौन सी है सही अंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा अगला की हिर्दे की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवस्यक होता है सही हो जाएगा आपका वो हो जाएगा पोटेसियम पेनिस लेन की खोच किसने की सही हो जाएगा आपका हो जाएगा अलेक्जेंडर फ्लैमिंग यह question आपके exam के point of view से बहुत जादा important है आप चाहें तो इसका screenshot ले लें मैं इसको यहाँ पर highlight भी कर देता हूं ताकि आप इसका screenshot ले लेना ठीक है या फिर अगर आप नोर्स बना रहें तो नोर्स को एक अच्छे डंग से मतलब हाइलाइटेट क्लेर में इसको लिख लीजेगा क्योंकि यह question आपके exam में टपक सकता है मलेरिया की जो दवा है कुनिन ये किस पौधे से प्राप्त होती है सही हो जाएगा आपका वो हो जाएगा सिन कोना नामक पौधे से अगला आपके सामने मेरे पैरे भाई की आंत्रिक छियात्री को जो वाह आका से यह कैसा दिखाई देता है राइट हो जाएगा आपका वो हो जाएगा काला ATM का पूर्ण विस्तार क्या होगा या कहा जाए तो ATM का जो guys फुल फॉर्म है ये क्या है राइट हो जाएगा आपका आटोमेटेड टेलेट मसीन यह एक्जाम में आपकी आ सकता है हाला कि छोटे-छोटे बच्चे भी जानते हैं और आप तो बड़े हैं समझदार हैं तो आप तो इस का आंसर जानते ही होगे संसत का जो संयुक्त अडिवेशन है यह कौन बुलाता है राइट हो जाएगा प्रेसिडेंट या फिर राष्ट्रपदी अगला कि जो गाइस LVW सब्ध है यह किसे समंदित है LVW जो सब्ध है यह किसे समंदित है सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्रिकेट से वाई मंडल की कौन सी परत हमें सूडे से आने वाली अल्ट्रा वाइलेट किरणों या जिन्माइल आपका तो मेरे प्यारे भाई परवाइगनी वीकिरन उससे बचाती है सही हो जाएगा हो हो जाएगा और दिन परतावी जो छोइज होती जारही है और जिसमें कारणदगाइस आतरह तरह की बिमार्यों के शिकार deputy जारह हाइगा तो गाइच उजुनपरत को बचाने के लिए हमें बहुत सारे पौदे रोपड करने चाहिए जितनी आप ब्रिक्ष लगाएंगे उसना ही गाइच आपका उजुनपरत जो यह सनक्षित रहेगा है अगला आपके सामने जो खौजा मुहिने दिन चिस्ति का दरगाह यह कहां है राइट हो जाएगा आपका वो हो जाएगा अजमेर में सम्राट असोख ने किस युद्ध के बाद बहुत धर्म ग्रहार कर लिया था देखो सम्राट असोख जो थे गाइच यह मौर्य वंसे से सम्मंदित थें और यह सबसे पहले जैन धर्म के अनुयाई थें लेकिन जब 26 161 इसा पूरू में कलिंग का युद्ध हुआ तो भयंकर रक्तपात को देख करके असोख का हिर्दे पसीज गया और गाइच इसके बाद इन्होंने बहुत धर्म को ग्रहान कर लिया और बहुत धर्म के प्रचार के लिए इन्होंने अपने पुत्रमहेंद्र पुत्रिसंग अमित्रा को स्रीलंका भेजा कि वह बहुत धर्म का प्रचार करें और गाइस इन्होंने बहुत धर्म के अलिये मतलब कई सारे गाइस चिला लेक बनवाई इस तूप बनवाई ठीक है और जो सांची का स्थी या सोग के दौरा ही बनवाई गया ता जो कि बहुत धर्म से जो केंद्रिये वैंक है यह कौन सा है राइट हो जाएगा वह जाएगा RVI या जहने आप रिजर्व वैंक ऑफ इंडिया भारते रिजर्व वैंक राइट होगा जो सालार जंग म्यूजियम है यह कहां है सही हो जाएगा आपका हैदराबाद में भारत में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंतरी कौन रहे देखो भारत में अगर सबसे लंबे समय तक मुख्यमंतरी रहने की बात की जाए तो जोती वसु है यह परसे मंगाल के मुख्यमंतरी रहे हैं अगला की संसार की या विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है सही हो जाएगा आपका हो जाएगा नी प्रथम महिला प्रधान मंत्री कौन है स्री माओ भंडार नाएके जो की स्री लंका की बनी थी आप जानते ही है हलपा की सब्विता जो है किसी युग से शमंदित है हलपा की सब्विता या सिंदो गाटी की सब्विता जो है कांच सी युगीन सब्विता है आप याद रखेगा एक्जाम में आप से पूछा जा सकता है एक्जाम में पूछे जाने की संभावनाई बन रही है रविना टेगोर ने भारत की राष्ठरीगान की अलावा की सिद्ध एक और देश का राष्ठरीगान लिखा आए तो guys जो हमारे यहां का राष्टगान है जन गर्मन इसकी रचना जो है यह हमारे यहां के जो आईजा कभी है रविना टेगोर ठीक है इन्होंने लिखा इन्होंने guys बंगलादेश का विराष्टगान लिखा आए जो कि यह आमार सोनार बंगला तो याद केगा बंगलादेश क अगर लोहे पर जंग लगता है तो उसका भार कैसा होगा बढ़ जाएगा अगर जंग लगता है तो लोहे का भार जो ही गाई जी इंक्रीज होगा ही होगा अगला आपके सामने विश सुकाज सबसे बड़ा नदिदीप मांजुली दीप जोहे ये असम के किस जिले में इस्टित है इसका राइट हो जाएगा अपका वहो जाएगा असम के पाताल पुरी में अगला आपके सामने मेरे पैरे भाई धोनी की चाल अधिकतम किसमे होती है याद रखेगा अगर आपसे ये पूछा जाता है धोनी की चाल अधिकतम किसमे होती है तो मेरे पैरे भाई याद रखेगा ठोस माध्यम में सबसे अधिक होगी और किसमे धोनी संचरन नहीं कर सकती है तो निरवात में धोनी संचरन नहीं कर सकती है अब ठोस में मैंने आप से कहा कहीं कहीं आपको गाईज और एक देखने को मिलते हैं और अगर ठोस मिल गया तो आप पचानते ही हैं ठोस माद्य में सबसे ज़्यादा दुनीगती करेगी देनिया इलाही धर्म जो है यह किस मुगल सासक ने चलाया था राइट हो जाएगा अकबर ने उगते और डोबते समय सूर्य जो है यह लाल प्रतीत क्यों होता है क्योंकि लाल रंग का जो गाई जब प्र सही हो जाएगा आपका सात रंग होते हैं संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है रिफलेसिया सबसे बड़ा जीवित पच्छी कौन सा है सुत्र मुर्ग जो है सबसे बड़ा जीवित पच्छी है अगला आपके सामने संसार में सबसे छोटा पच्छी कौन सा है सही अंसर हो यहां पर यह अवस्था लिकाए टैबिंग मिश्टेक है माफ परना सुटन त्रवस्था में पाय जाता है सलफर दिल्ली की जो सुल्तान रजिया सुल्तान है यह किसकी पुत्री थी रैट हो जाएगा समसुद्दीन इलतुत्मिस की ठीक है यह इलतुत्मिस का पूरा नाम है स कमिल नाडू को अगला है कि पूर्वोत्र सिमान तरेलवई का मुख्याले कहां है सही हो जाएगा आपका माली गाउंग देखो मित्र जब इंसान बिन चाबी के कोई ताला नहीं बनाता तो फिर इस वर भी हमें ऐसी मुसीबत में नहीं डाल सकते जिसका हल ही नहीं मतलब अ आज आपको कोई या किशी न किशी अगर आप तकलीफ में फसे हुई है तो यह निशीत है कि उसका कहीं न कहीं आपको हल जरूर मिलेगा आप इस मुस्यूबत से उभरेंगे जरूर है ना आज अगर आप संगर्स करेंगे तो आने वाले दिनों में आपकी लाइफ सेटलमे एक है क्वेशन क्या गए राय थोड़ा समझना कि भारत के किसराजी में दार्जलिंग इस्टित है मेरे पहरी भाई जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पसिम मंगाल में ठीक है अगला आपके सामने केरल तेलगु जो है यह किसराजी की राजभासा है सही हो जा राजधानी कौन सी है तो याद रखेगा ढाका जो है यह बांगलादेश की राजधानी है नेल नदी के किनारे कौन सी सब्वेता का विकास हुआ राइट हो जाएगा मिस्त्र सब्वेता का और सिंदु घाटी या सिंदु नदी के किनारे की सब्वेता का विकास हुआ तो इसका right हो जाएगा आपका वो हो जाएगा गया में जिने guys आप बोध गया भी काते हो है ना ये guys है कहाँ पर तो ये है बिहार में आप ये भी याद रखीगा चलो अगला उससे न आपके सामने है कि प्रसिद्ध नातक जो सकुंतला है ये किस ने लिखा right हो जाएगा महा कवी कालिदासनी जो आड जो है ये सबसे उचा कम होता है तो जब सोरी और चंडरमा प्रिथवी के एक ही और होते हैं तब जो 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 है गया जिस सबसे उचा होता है कौन सा राज्य भारत के व्रहध प्राइद उपिये पठार का भाग नहीं है राइट हो जाएगा मर्ध पूछा जा रहा है राइट हो जाएगा साउथ एस साउथ एसियन एसोसियेशन फोर रिजिनल को ओप्रेशन गाईज सार्क का पूरा नाम एक्जाम में आप से पूछा जा सकता है याद रखिएगा अगला भारत आने वाले सागडिये मार्ग की खोज जो है ये किसने की थी राइट हो जाएगा वासको डिगामा ने यहाँ पर आपको वासको डिगामा देखने को मिल रहा होगा थोड़ी टैपिंग मिस्टेक है राइट हो जाएगा वासको डिगामा कुछ इस प्रकार से लिखा जाएगा याद रखना कब की थी तो राइट होगा आपका 1498 निमी म से कब तक लड़ा गया याद रखेगा प्रथम विश्यूद जो है यह 1914 से लेकर के 1918 तक लड़ा गया तो वहीं दूसरा विश्यूद जो है गाईची ए 1949 से लेकर के 1945 तक लड़ा गया अगला है कि किसके शाषनकाल के दौरान मराथा सत्ता सर्बोच सिखर और सत्ता पर थी र दिवा फूले जो थे गाइस उन्होंने सत्य सोदक समाज के इस्ताब न की या क्वेश्चिन आपके एक्जाम के दिष्टी से बहुत महत्पूर है तो आप इसका स्क्रेंशॉट ले लीजीगा अगला की भारत की राष्ट गांजन गल्मन के रचाइता हैं सही हो जाएगा 12 मार्च 1930 से ले करके 6 अप्रेल 1930 तक सब ने अवग्या अंदोलन चला तो 12 मार्च 1930 से 6 अप्रेल 1930 तक अगला है आपके सामने किस प्रदान मंतरी ने समाजवाद की विचारधारा को आगे बढ़ाया राइट हो जाएगा आपका वो हो जाएगा पंडित जमाहालाल नेरू न बंगाल की खाड़ी से लगे समुद्रे तटकी लंबाई कुल कितनी है सही हो जाएगा आपका 1600 किलोमीटर अगला आपके सामने किसना नदी का उदगा मस्तल जो है ये किसके समीफ है सही हो जाएगा महावले सुर के समीफ है प्रतिवी एक घंटे में कितने देसांतर घूम चैती है करेक्ट हो जाएगा आपका 15 डिगरी देसांतर चंद ग्रहन कब होता है तो जब प्रतिवी जो है कि सूरी और चंद्रमा के बीच में आ जाती है तब चंद ग्रहन लगता है प्रतिश आसन के दवरान कि इन अस्तानों के बीच प्रतम रेलवे लाइन शुरू कि आप और याद रखेगा कि उस समय मात्र 34 किलोमेटर की दूरी तेंगी गई थी रेल की द्वारा अगला की भारत का राश्टिय प्रसू है सही हो जाएगा टाइगर या बाग अगला है आपके सामने कि भारतिय वायु सेना में जो कमिसंड अधिकारी का सबसे छोटा पद है व सरबोच चुसैनिक पुरसकार कौन सा है सही हो जाएगा परंबीर चक्र विस्व का सबसे बड़ा महाद्यूफ कौन सा है राइट हो जाएगा एसिया महाद्यूफ सबसे छोटा महाद्यूफ के अगर बात की जाएगी तो याद रखेगा सबसे छोटा महाद्यूफ हो जाए सबसे दूर वायू मंडलिये परत जो है ये किस नाम से विजित है सही अंसर हो जाएगा वहीर मंडल के नाम से विजित की गई है माई डिये फ्रेंड्स नश्ट कोईशन आपके सामने है डी सी एम ट्रॉफी का संबंद किस्से है सगी अंसर हो जाएगा आपका वह जाएगा फुट बॉल से है अगला कोईशन आपके सामने मेरे पैरे भाई कि अल्ला रखा जो है कि कि शबाद यंद्र के लिए मसुहूर थे सही हो जाएगा तबादला के लिए इसने पंद्रा वर्स निर्वासित होकर गुजारे राइट होजाएगा हुमायूर राज्यसभा के बैटकों की अद्दक्षता कौन करता है करेक्ट हो जाएगा उपराष्ट पती किश गुफ़ा में त्री मूर्ती यानि ब्रह्मा, महाराष्ट में सबस्यारिक मात्रा में पाई जाने वाली उपलब्ध मिर्दा का नाम क्या है राइट हुझा जाएगा काली मिट्टी काली मिट्टी को मेरे पैरे भाई हम लावा मिट्टी के नाम से भी जानते हैं तो आप ये भी याद दिखीगा इसके लाम आप काली मिट्टी को हम का पास ये मिट्टी के नाम से भी जानते हैं ये भी याद दिखीगा अगला आपके सामने मेरे बैरी भाई की प्रसिद्ध सिलोत कीरन या पत्थर काटकर जो बनाया गया गाईश मूर्ती होती है या कैलास मंदिर जो है ये कहां पर इसी पर आप से पूछा गया है राइट हो जाएगा आपका वो हो जाएगा एलोरा में हरितक्रांती का अर्थ क्या है हरितक्रांती का अर्थ है किर्शी की आधुनिक वीडियों के द्वारा प्रति एकल फसल की उपज को बढ़ाना ये हरितक्रांती का अर्थ यहां पर दरसाता है भूरक्षन को नियंत्रित की जा सकता है तो भूरक्षन को सीड़ी दार टीला बना करके या मुख्य गाईज यहाँ पर आपका जो रेलवी जौन के इंतरगत आता है राइट हो जाएगा आपका उत्री रेलवाई ठीक है चलो अगला कुशन आपके सामने है कि भारत के किस राज्ज में कन्नर भासा बोली जाती है सही हो जाएगा कैनाटक में अगला चंग साशित प्रदेश जो की आन्यमान निकोवार दिप समू है इसकी राजजानी कौन सी है सही हो जाएगा पोर्ट ब्लेयर विख्यात महाकाब्या महाभारत जो है इसके रचेदा कौन है राइट हो जाएगा आपका वेद ब्यास गीतांजली गीतांजली जो पुष्टा के गाईच इसके कवी कौन है राइट हो जाएगा रविद रनाट टेगोर कि इन दो अस्थानों के बीच हिम सागर एक्सप्रेस चलती है सही हो जाएगा जम्मू से कन्या कुमारी तक जम्मू से ले करके कन्या कुमारी तक हिम सागर एक्सप्रेस वे चलती है अगला की जन्रल जो है ये कि सेना का अधिकारी पद है तो राइट हो जाएगा आपका वो हो जाएगा थल सेना का अगला आपके सामने मेरे पैरे भाई की भारत के किसराज में पवित्र तीर्थ असल अमयनात इस्तित है अब सभी जानते हैं अमयनात की समय यात्रा भी चल रही है ना तो अमयनात जो एकायच यह कहां पर जम्मू कस्मीर में है विख्यात पर एक्टर नस्थल गुलमर्ग जो है यह भारत के किसरे छेत्र में है यह भी कस्मीर में ही पड़ता है अगला आपके सामने की रेल पत के जो नैरो गेज है इसकी चौड़ाई कितनी होती है तो राइट हो जाएगा आपका 2 डिगरी 6 मिनट अगला किस देश को उगते विए सूरज की भूमी कहा जाता है सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जापान को अगला कौन सा सहर मद्ध प्रदेश की राजधानी है सही आंसर हो जाएगा भौपाल कि सराज्जी में मलियालम भासा बोली जाती है करेक्ट हो जाएगा आपका केरलवी चंदीगड़ का जो रौक गाड़े ने ये साहल उद्याने ये किसने बनवाया था राइट हो जाएगा नेक चंदर ने जम्मू जो है किस नदी के किनारे इसी थै तो राइट हो जाएगा जम्मू तवी है ना आपने सुना होगा जम्मू तवी जाना है तो तवी नदी के किनारे है कौन सा सहर अफगानिस्तान की राजधानी है सही आंसर हो जाएगा काबुल अफगानिस्तान में मेरे पहरे भाई अफगानी मुद्रा चलती है आप ये भी याद रखेगा आप से ये एक्जाम में पूछे जा सकती है अगला की कौन सा सहर जापान की राजानी है सही आंसर हो जाएगा टोकियो इसकी आपने एक ट्रिक भियाद कियोगी मैंने बहुत दिन पहले आपको बताया विता जापान ठोकिया है ना तो जापान की राजानी ठोकियो है किस देश में सूची एस्थम या फिर पिरामिट पाए गए है राइट हो जाएगा गाइस मिस्र में ठीक है यह मिस्र सब्विता से समन्दित क्वेशन आपका है अगला है कि किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है राइट हो जाएगा उट को किस वर्ष में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था तो राइट हो जाएगा दो अक्तूबर 1879 रेल पच के मीटर गेज की चोडाई कितनी होती है सही अंसर हो जाएगा एक मीटर होती है विश्व का सबसे बड़ा महादीव कौन सा है सही अंसर हो जाएगा एसिया महादीव विशु का सबसे बड़ा देश कौन सा है रूस है मेरी पैरे भाई यह जो आपका पूछा गया कि विशु का सबसे बड़ा देश कौन सा है यह गाई छेतरफल की दिश्टी से यहाँ पर पूछा गया ठीक है रूस रूस के बाद आता है कनाडा ठीक है तो रूस होए गाई ज सित्रफल के दिश्टी से सबसे बड़ा देश है अगर जनसंक्या के दिश्टी से बात की जाएगी तो जनसंक्या के दिश्टी से चीन हो जाएगा विश्ट का सबसे बड़ा देश कौन सा है तो रूस हो गया विश्ट का सबसे बड़ा महादीव कौन सा है तो एसिया भारत गड़राज के प्रथम राश्ट पती कौन थे? सही अंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अगला आपके सामने माउंट अवरेष्ट पर चढ़ने वाले प्रथम व्यक्ती सही अंसर हो जाएगा वो जाएगा तेनिजिंग नोरगे अगला की करिगल कस्गा जो गाईजे कसबा ये किस राजी में है जम्मो कश्मीर में पड़ता है प्रतमी पर सबसे बड़ा व्रित्य तो भूमत दिरेखा का व्रित्य है किस अभारतिय नेता को भारत का लव पुरुशिया इंडियन आईरन मैं के नाम से भी जाना जाता है राइट हो जाएगा आपका सरदार बल्लब भाई पटील को अगला आपके सामने मेरे पैरे भाई की कन्या कुमारी में रॉक मेमोरियल या सैल इसमारक को किस की इस मीरती में समर्पित किया गया है सही हो जाएगा आपका स्वामी विवेकानन अगला की माओट से तुंग जो है यह कहा है अब आप इनके नाम से भी आसानी से याद रख सकते हैं माओट सुके हैं जो गाईज है कहाँ पर यह चीन से समझनी थै जलीअ वाला बाग जो ही किस सहर में सित है सही आंसर हो जाएगा अमरिसर में पंजाब के अमरिसर में जलीअ वाला बाग 이ति थै जलीअ वाला बाग जो हत्यकांड है यह 13 अप्रिल 1919 को गटित हो था जनरल डाय 나े गोली चलवाई थी जलियावाला बाग जो हत्याकांड है यह 13 अप्रेल 1919 को गटित हुआ था जनरल डायर ने गोली चलवाई थी और इसी का बदला लेने के लिए सरदार रूदम सिंग ने जनरल डायर की मृत्ति करवा दी थी याद किये गा बाहर गराश्टी पक्षी है वह मोर जैजवान जैकि प्रशिद्ध उद्धरन जो सरकार की जनता की जनता द्वारा और जनता के लिए यह किस नहीं कहा था तो मेरे पैरे भाई याद रखी गाज़ों अमेरिका की राष्ट पदी थे अब बड़ाहिम लिंकन उन्होंने यह कहा था अगला आपके सामने की बोध गया जो है किस ध ध्रीख धर्म से सिक्धर्म के संस्थापक कौन थे सही हो जाएगा आपका गुरु नानक देंग्व bene पहले चली कहीं कहीं आपको 16 अपरेल मिलेगा कहीं कहीं आपको 13 तो अगर 16 अप्रेल मिलता है तो आप इसे टिक करेंगे और अगर 13 मिलता है तो आप 13 वाला टिक करेंगे सबसे पहले कब चली तो 16 अप्रेल या 13 अठारा सो तरीब बन बूर बाद में सबसे लंबी सड़क कौन सी है तो जीटी एफिर ग्रांट ट्रक रोड है इसका निर्मार जो है किसने करवाया था गाइस तो ये करवाया था सेर साहने किसने करवाया था शेर साहने बाद में सबसे अधिक सिक्चित राजी कौन सा है तो वो है केरल चाचा की जी के नाम से जाने जाते हैं पंडित जमाहनलाल नहरू जी इनके गाइस जनम दिन के उपलक्च में बाल पुरस्कार है और आपके सामने भारत का जो सर्वोच्छ पुरस्कार ही कौन सा है अगर आपसे पूछा जाता है कि भारत अत्न से शम्मानित जो प्रतम व्यक्ति हैं वो कौन है तो उटें गाईज जो बाद की प्रतम महिलाप्रदान मंतरी सिरी मति इंद्रागानी उन्हें सद्राण से और ये किस राजि के सम्मंधित हैं सही हो जाएगा आपका बिहार से किस अस्तान पर तेल रिफाइनडी और का फान राइट हो जाएगा आपका बरवनी में अगला कि किसे नेतुर्ट में संस त्रह सू छेहतर में अमेरिका पर तो वौलसिंग्टन के अधिमी Exodus में पत्या पाई जाते हैं तो चोटी पेड़े होते हिए वीसमें देखने के बिलते हैं। क्वाऀस आप जांते राजस्टां में पाणिक है थोड़ी कमी है, अगला की जी अंजु बाभी हेजार्ज हैं जैर्ओलू deben से रेखा विश्वत रेखा समानांत रहे राइट हो जाएका शे रेखा ऊसान पर श्योगाति सबता का बंदरजीध अगला आपके सामने कि प्रवह उत्तर राज्य में सबसे राज्य कौन सा है राइट हो जाएगा अलुनांचल प्रदेश चीन जो एक आई जी असम की किसे दिशा में इस्ट है सही हो जाएगा आपका उत्तर दिशा में मद्ध प्रदेश की अलामा भारत का कौन सा राज्य है सात राज्यों की सीमा को अस्पस करता है असम है कंचन परबत शिकर भारत में कहां परिस्ट है राइट हो जाएगा आपका सिख्किम में सबसे नजदे की कौन सा रहे है सही हो जाएगा आपका बुद्ध रहे है मेरी पहले वाई हमने 200 को को कंप्लेट कर लिया है आई होप आपने क्लास को लाइक कर दिया होगा अगर आपने नह को ज्यान के प्राप्ति कहां हुई थी तो बोध गया में अगला आरे समाज की असापना किसने की सही हो जाएगा स्वामी दयानन्द ने देखो जितनी जल्दी आप अपने जीवन की जिम्मेदारी लेंगे उतनी जल्दी आप सफल होंगे यह बात जो लिखी गई है यह है सिलंद लेने का या फिर हमारे पास है अंधी मौका है जाब लेने का तो जिम्मेदारी जब समझेंगे अपने आपके जीम्मेतारी दका सब मिलेगा बस मेहनत करते रहे ना मेरे भाई ठीक है मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं और आपको बता दें कि क्लास खत्म होने के बाद आप अपने आपको एक अच्छा मैसूस करोगे कि आज मैंने 900 को कंप्लेट कर लिया एक बेहतर धंसी तो मेरे भाई पहले तो आप क्लास क सब्सक्राइब कर देंगे खिए अच्छे अपको उप्हस्य से पढ़ा सकत ingredient do इसे यहां क्राइब कर सकते हैं तो क्लास को सब्सक्राइब Jakarta अच्छाय क्यार्व मिलह एक पज़तीЕ कि मुख्य भूमी का जो दक्षेर्टम किनारा ये कौन सा है राइट हो जाएगा कन्या कुमारी बाद में सबसे पहले सूरी जो वह ये किस राजी में निकलता है राइट हो जाएगा अनुण अंचल प्रदेश में इंसुलेन का प्रियोग जो है ये किस बिमारी के उपचार मे होता है सही आंसर हो जाएगा सुगर या फिर मदमें बिमारी आप जीज़े काती हूँ बिहुज वह ये किस राजी का प्रिसिद्धे उपहर है सही हो जाएगा आपका असम का अगला आपके सामने कौन सा विटामिन आवले में प्रचूर मात्र में मिलता है इसका आंसर आप आपको विटामिन सी इस प्रचूर मात्र में देखने को मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर विटामिन सी आपका राइट होगा अगर विटामिन सी की कमी हो जाती है तो इसकर भी नामक रोग हो जाता है आप ये भी याद रखीगा अगला कि भारत के जो प्रतम गवर्नर जनरल यह कौन थे हैं सही अंसर हो जाएगा विलियम बैंटिक कागज का अविस्कार किस देश में हुआ सही हो जाएगा आफका चीन में अगला गौतम बुद्र के बच्पन का नाम क्या था तो याद रखेगा सिद्धार्थ हाँ अगर आपसे यह पूछा जाता है गौतम बुद्र लोगी ब्याड के दारा टेलिवीजन का आविसकार क्या गया था बारत की पहली महिला tas का तो राइट हुदम का रजिया सुल्दान अगला की मच्छयी जो किसकी साहिता से साहिता से इंकलाब जिंदबाद का नारा किस्स नी दिया सही एंसरुदम का भगस सिंग नहीं इसτιो तो पर संदर को पंजाब के अमरिचिसर में मैंने आपको पंजाब के सरी के नाम से किसे जाना जाता है तो लाला स्पत्राई को सांडर्स की अप्तिया किस ने की थी तो याद रखेगा मेरे पहरे भाई भाई भगज सिंग इनके साथी सुखुदेव भी थे इसमें सामिल अगला की भायत की पहली महिला राजी पाल कौन थी राइट हो जाएगा सरोजी ने नाइडू जो की उत्तर प्रदेश की बनी इसके लगा याद दखेगा कि जो गाईस अभायत की पर्था महिला मुख्य मंत्री वो कौन बनी तो सिरी मतिस विचेदा की रिपला नी ये भी उत्तर प्रदेश राजी की ही बनी थी माुंट वेट पर दो बार चरने वाली पहली महिला कौन है रइट हुज जाएगा संतो यादूर ये संतो मैं किसा दरा की गए थी राजा रामाहन रह सवामी दयानन सरुषटी का मुल नहीं क्या तो गाइस है मूल संकर वेदों की ओ लुटो वेदों की ओ लोटो का नारा किसी स्वामी दयानन सरुषथी नहीं और राम किसने किया शापला किसे के तु स्वाभी दुएका जूठी। देखो भाई, बोलते बोलते गला सूक जाता है, अवर आप समी में तर कमेंट भी करते रहते हो, कि सर वोROइस को थेड़ा-तेज करिए, ठोड़ा तेज बूला करिए, तो मैं तेज में बोलता हूँ, भले गला सूक सकते हैं कि आप तक हमारी आओज जो हो है इस पर क्लियर पोचे हैं ना कि मेरे पैरे भाई लगता है कि मैं आव के लिए ये कर रहा हूं जो यहाँ पर मैं लिख रहा हूं अगर यह लग रहा है मेरे बैया तो कम से कम like कर दिया करो मेरे भाई ने कम से कम like तो करी दिया करो मेरे पैरे भाई इस class को अपने पैहरे मितर थेख में पहुत मेहनत लग रही है कि इस क्लास को लेने में एक है क्वेस्ट को मैंने टाइफ किया अच्छे डंग से टाइब किया है एक है कॉईश्ट मैं आपको एक इच्छे डंग से पढ़ा रहा हूं बहुत तेज बोलने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आप तक हमारी आवाज वह इस क्लेर पहुचे लेकिन आप ऐसे मित नहीं कि क्लास को लाइक तक नहीं कर दो मेरी भाया मेहनत लगती है एक बार सभी मित्र पहले क्लास को लाइक कर दो फिर आगे बढ़ा जाएगा कोईशन के संख्या 900 है क्लास आपकी थोड़ी लंबी होगी तो मित्र एक बार लाइक जरूर कर दो चलो आई होग आपने कर दिया होगा मैं रिक्वेश्ट ही कर सकता हूं जोड़ सकता हूं आपके हाच्छे में करवा नहीं सकता हूं है ना वासकोडी गमा जो की पुर्थगाली यात्री था सबसे पहले समुद्री मालगी की कोज के द्वारा भारत आया ये कब आया राइट हो जाएगा आ 1198 में में अगला वासकोडी गमा कहां का रहने वाला था तो पुर्थगाल का हवा मैल कहां है तो ये गाईस राजस्तान की राजधानी जैपुर में याद रखेगा राजस्तान की राजधानी जैपुर में शिक्क धर्म का संस्तापक किस शिक्क गुरू को माना जाता है तेल को कि नेता जी जो है यह किस महापुरुष को कहा जाता है तो सुभाज संद्र पूस जी को डिली में इसी तलाल भादुष सास्त्री की समाधी का नाम क्या है तो याद रखेगा मेरी पैरी भाई इनकी समाधी का नाम है विजय घाट आप से पूछा जा सकता है तो याद तो यह रखना मेरी प्यारी मित्वा अगला महावाद के रचाईता कौन हैं राइट हो जाएगा महारीसी बेद्व्यास तो जो कोईसेशन्स आपके रिपीत हो रहे हैं इसको लेकर करके आप जिंता बिल्गुल भी ना करें कि गया सक्वेस्ट भले ही रिपीट हो रहें लेकि किसके दरबार में रहते थे अगर आप से ये पूछा जाता है तो यादर केगा ये रहते थे मेरे पहरे भाई चंद्रोगप्तिया मौडिया के दरबार में जह जबान जह किसान का नारा किसने दिया राइट हुजेगा आपका किसके दोरह जह जान जाहरा दिया गया मेरे पहरे बाई लाल बहादूर सास्त्री के दोरह समिदान सभा के अससाई अद्रक्ष कौनें director राजेंदर प्रसाद समिदान सभाग की प्रारूप समिती के अद्दक्ष कौन थे डॉक्टर बी आर अम्बेडकर या भीमराव अम्बेडकर विस सुरेड क्रास दिवस किस तारीख को मनाया जाता है आठ माई को अगला आपके सामने सूरियोदे का देश इसे हम किस देश के नाम से जानते हैं राइट हो जाएगा जापान अंतराष्टे महिला दिवस किस तिथी को मनाया जाता है सही अंसर हो जाएगा आठ मार्च को चेत्रफल की दिश्टी से भारत में सबसे छोड़ा राजी कौन सा है सही हो जाएगा गोवा ओरम जो है किस राज का प्रिसिद देवहार है केरल का है दिल्ली जो है भारत की राजधानी कब बनी तो मेरे पहरे भाई याद रखेगा 1911 में 1911 में दिल्ली जो है भारत की अरष्टे फूल कौन सा है तो कमल है चोटी चोटी बाते हैं तो आपव इसे जानते होंगे बताने की जलूरद नहीं है बात का राष्ट्री पेंड कौन सा है तो वो एगा इस बरगत राष्ट्री खेर कौन सा है होकी और राष्ट्री जंडे की जो लंबाई चोड़ाई का नुपात कितना है तो तीन नुपात दो है राष्ट्र गान जो है इस किसने लिखा रमिनाठे को ने राष्ट्र गीत कौन साइब अंदे मात्रम है किसने लिखा तो बंकिम चंच अडर जी ने महात्मा गांधी को राष्ट्र पिता जो है सबसे पहले किसने कहा राइट हो जाएगा नेता जुई सुभा से चंद्र बूश ने अगला आपके सामने हमारे यहां का जो राष्ट्रिय पंचांग है यह कौ राइट हो जाएगा हेनरी विकरली पेसमेकर का संबंद सरीर के किस अंग से है सही हो जाएगा हिर्दे से मानव सरीर की किस गरंथी को मास्टर गरंथी कहा जाता है तो राइट हो जाएगा आपका प्यूस गरंथी को प्यूस गरंथी को पिट्यूट्री गरंथी के नाम से भी-जानते हैं कि सेरीर की सबसे छोटी शोटी इस याद एक हलंद को याद कैसे और यपिए डैमेंड क है अगला आपके सामनेaguay का आविसकार या एकस कि कि शिदातु का प्रयोग मानों द्वारा सबसे पहले किया गया राइट हो जाएगा तामबा का आंत्रिक शियत्री को बाहियाकास कैसा दिखाई पड़ता है काला दुरवीन का आविसकार किस ने किया तो याद रखीगा मेरी पहरी भाई गैलीलियों ने किसका आविसकार किया दिल्ली में इस तित महत्मा गांदी की समाधी का नाम क्या है तो राज गाते कहा पर है तो अभी आपने देखा मेरी पहरी भाई डिल्ली में है बाद में जो पहली रेल है ये कहां से कहां तक चली मंबई या फिर मुंबई से लेकर कि ठाने तक ठीके अगला है कि भारत में पहली बार जो मैट्रो रेल सिवा है ये किस नगर से आरंब की गई तो याद रखना मेरे पहरे भाई कलकत्ता से ठीक है कलकत्ता से ही सबसे पहले मैट्रो रेल सिबा का सुभारम पकिया गया आपसे पूछा जा सकता है याद रखना भारत में रेल का आरम जोए कब से हुआ तो ये 1853 से शुरू हुआ प्रतम भारते आंत्रिक्छी आतरी कौन थे तो राइट रुदाएगा आपका वो जाएगा गाईस इसक्वाइडन लीडर राके सर्मा जोंकी 1984 में भारत के प्रतम आंत्रिक्छी आतरी बने है ना सबसे पहले आंत्रिक्छी आतरी कौन थे तो राके सर्मा थी भारत की परतम अ संयुक्त आष्ट संग के अस्थापना के अगर गाज़ा है कि संयुक्त आष्ट संग का मुख्यारे कहां पर है तो यह गाई से निव्यार्क में ये आपसे पूथा जा सकता है संयुक्त राष्ट संग के पहले महासची कौन थे हैं तो राइट हो जाएगा त्रिक बेरी इस समय संयुक्त राष्ट संग में कुल कितने देश हैं सदस्य हैं तो एक सूत्रा नमे संयुक्त राष्ट संग शुरुक्षा परसत के कितने देश सदस्य होते हैं तो पंद्रा और कितने देश अस्थाई सदस्य होते हैं तो पांच अंतराष्टे नयाले कहा है तो दाहेग जो की हावलेंड में पड़ता है यहाँ पर इस समय अन्तारष्टय नयाले जो है यह इसी थै याद रखना मेरे पहरे भाई याप से पूछा जा सकता है अगला सहयोगत राष्ट संग के वर्तमान महासच्यू कौन है तो बान की मौन जो है यह वर्तमान महासच्यू है सहियुक्त राष्ट सभा में हिंदी में भासर देने वाले पहले भारतिये कौन है तो वो थे गाइस अटल विहारी बाज़ पेई अगला आपके सामने कि सहियुक्त राष्ट संग सुरक्षा परशत के असाई सदस्य कितने वर्स के लिए चुने जाते हैं सहियुक्त राष्ट संग का जो 193 देश से वह कौन सा बना है रगस्ठ हो जाएगा आपका दक्ष्णी सूडान किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता है अगर विटामिन के काई कम हो गई तो खून का रुकाव बंद बिल्कुल भी नहीं होगा हिंदे रि 1343 की अंदर गत्व हिंदी को राष्ट भासा कोशित किया गया ओलंपिक खेलों की एकल असपर्दा में सुरंग पदक जीतने वाले एक मात्रा भारते कौन है अभिनो विरिंदा अगला आपके सामने ओलंपिक खोईलों का आयोजन जो है ये कितने वर्सों बाद होता है सही अंसर हो जाएगा चार वर्सों के बाद अगला सन 2016 में ओलंपिक खेल कहां हुए राइट हो जाएगा रियोडी जेनेरो में अगला की अंदर रष्टे मानो जीवन अधिकार दिवसका मनाय जाता है सही अंसर हो जाएगा 10 दिसंबर को अगला हर्याना की कौन से नसल की भाइ अगला की प्रसिद्ध सीतला माता मंदिर कहा पर है तो मेरे पैरे भाई ये गुडगाओं में है आप से पूछा जा सकता है याद रखेगा अगला की विसाल हर्याना पार्टी किसने बनाई सही अंसर हो जाएगा राव बीरेंदर सिंग के दौरा विसाल हर्याना पार्टी बनाई गई थी तो मेरे पहरे भाई हमने यहाँ पर 300 को कंप्लेट कर लिया मात्र मेरे यहाँ पर कितने कोशें बचे तो मेरे पहरे पैर बाई छे सो कोशें अभी आपकी वचे हुए है लेकिन अभी ये 600 कोशें कब कराए जाएंगे जब आप क्लास को पहले लाइक कर वह subscribe करेंगे ताकि आने वाली राइक क्लास के निटिफिकेशन जो है यह आपको टाम तरफ मिला करें तो थो पहले like कर दो subscribe कर दो share कर दो उसके बाद यह class में आगे बढ़ा जाएगा 5 second के लिए गास हम आपको time देते हैं सभी मेरे च्रका उलाक करेंजी इतिहास लिखने के लिए कलम नहीं बलकि हॉंसलों की जरूरत होती है बात कहां तक सही लग डी है कि सब तक सही लग डी है हमारे हिसाब से बहुत ही अच्छी बात कहने का मतलब यह है मेरे मित्र कि अगर आपके अंदर हॉंसला है जज़बा है जोस है कुछ कर दिखाने का इसी ते कि मेरे पहरे भाई आप जीवन में अपने लक्ष तक चरूर पोचेंगे बस आपके अंदर हॉंसला नमकी सब्द होना चाहिए ठीक है चलो अगला आपके सामने मेरे पहरे भाई क्वेशन नंबर 301 हर्याना का छीतफल जो है यह कुल कितने वर्ग किलो मीटर में है राइट हो जाएगा 44,212 वर्ग किलो मीटर हर्याना के पहले मक्यमंदरी कौन थे राइट हो जाएगा पंडित भगवत दयाल सर्मा अगला कि किस देश की अस्तलसीमा सबसे अधिक देशों के साथ लगती है शही हो जाएगा आपका वो हो जाएगा चीन की ठीक है चीन की ज राइट हो जाएगा तुफानी मौसम का अगर बैरो मेटर अचानक या एक साथ या अचानक गिर जाता है तो एक इस बात का संकेत है गाईस तो ये तुफानी मौसम का संकेत करता है भारती मरुस्तल का नाम क्या है सही हो जाएगा आपका वो हो जाएगा थार मरुस्तल दीक में घूमती है तो पस्यम से ले करके पूर विदिसा में अगला आपके सामे मेरे प्यारी भाई कोईशन है उजयन जो है किस नदी के किनारे बसा हुआ है तो याद रखना छिप्रा नदी हाला कि यहाँ पर मेरे प्यारे भाई सिप्रा लिका है थोड़े टैपी मिश्टे के छ असानी से याद रख सकते हैं अगला नेमन मैंसे कौन सी दातु विजुली की तो देखो गाइस यहाँ पर जो चांदी है यह विदुद का सबसे अच्छी सुचा लख होती है अगला देखो अगला आपके सामने गोबर गैस में मुख्य रूप में क्या पाय जाता है सभा के सदेश्यों का चुनाव कितनी अवधी के लिए किया जाता है सही हो जाएगा आपका च्छै वर्स की अवधी के लिए हिंदी भासा के लिपी कौन सी है सही हो जाएगा आपका देव नागरी है हमारी आकास गंगा का नाम क्या है तो वह दुग्द मेखला या गैस मिल राम चरित्वानस किस भासा में लिखी गई है या किस बोली में लिखी गई है राइट हो जाएगा आपका आवधी में 317 नंबर क्वेशन है कि हरियाणा के राज्य कभी कौन कहलाते हैं उद्यभान हंस कहलाते हैं आदुनिक ओलंपिक खेलों की शिरुवात कब और कहां से हुई राइट हो जाएगा एथन्स के यूलान से 1896 अगला है कि भारत ने किस खेल में ओलंपिक खेलों में आठ बाड सुर जीतने वाला कौन सा देश है तो वह है अपना फ्यारा भारत अगला आपके सामने कि भारत ने आकिरी बार हांकी में सरण पदक कब और कहां जीता था तो 1980 में मासकों में ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्सों की बाद होता है तो यह गाईच कुल मिलाकर के चार वर्सो कहां है स्विजर लेंड के लुसान में याद रखीगा प्वैस्टन आपसे पूछा दा सकता है सन 2012 में ओलंपिक कहां हुए थे राइट हो जाएगा आपका लंदन में ओलंपिक धोज में कुल कितने गोले होते हैं तो पांच गोले होते हैं एक ओलंपिक में सबसे अधिक जो है यह कहां हुए थे राइट हो जाएगा आपका जापान टोक्यों में हाला कि गाईजी हुए नहीं थे टाल दिये गए थे क्योंकि कोबीड आ गया था है ना कोबीड की वज़े से यह खेल ताल दे गया था 2022 में होने की बात की जा रहे थी सन 2012 के ओलंपिक खेलों में का जीतने वाली पहली भारत के महिला खिलारी कौन है वो हो जाएंगी करणम मल्ले सुरी अगला आपके सामने क्वेशन नबर 330 है बैक टूरी बेदाच या वेदों की ओर लोटो का नारा किस ने दिया तो गाईजे स्वामी दयानन सरसुती के दौरा दिया गया था प्रसिद ज जंडा गीट जंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किस निकीदी राइट हो जाएगा स्यामलाल गुप्त पार्स दिखे दौरा 332 नमर क्वेशन है कि पस्वों में मिल्क फीवर नामक बिमारी जो है ये किसकी कमी के कारण होती है सही हो जाएगा आपका कैल्सियम की कमी के कारण है अगला कि मानम सिदीर के किस अंग दोरा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है या यूरिया को रक्त से अलग किया जाता है साफ किया जाता है सही हो जाएगा गुर्दे के दोरा करेंट यहां पर क्या हो जाएगा आपका गुर्दे के दोरा जो बेडियर बतारें गुर् आर्थजास्त्र में नोबेल प्रास्कार मिला है रत्रद्रत्र सम ऑлись इस शरी उस्ताद विश्मिल्हाइज किस वाद्यंद्र के वादन में विख्छात रहे राइट हो जाएगा आपका सहनाई में भारत के अंदियम गवर्नर जनरल कौन थे तो चक्रवर्ती राज गोपालाचाई बिलाई इस बात सनियंद्र का निर्मार किस देश के सहयोग के साथ किया गया था राइट हुजाएगा आपका रूस के साथ उत्री धुरूब में भारत के अनुसंधान केंदर का नाम क्या है राइट हुजाएगा आपका हिमाद्री अनुसंधान केंदर विश्व में माउंट एवरेश्ट पर चेहने वाली प्रत्थम महिला कौन थी प्रत्थम महिला थी प्रत्थम प्रत्थम महिला थी पास्कल प्रत्थम नाम है और इन्हीं के नाम पर दाब का एसाई मात्रक पास्कल रखा गया है यह भी आप याद रखेगा जो कोईसंस होई आपसे यह पूझा दा सकता आपके अग्जाम में यह कोईसंस ट्पक सकता है कोलोडोफिल का खनिज घटक क्या है राइट हो जाएगा मैगनिसियम एलपीची गैस में क्या होता है लिकिफाइड पेट्रोलम गैस में ब्यूटेन नावक गैस पदाक्षिस में सम्रित किया जाता है ठीक है अगला आपके सामने मेरी पहरी बाई कि किसने सबसे पहले अभिलेखों को पढ़ा तो देखो गैस असोग के अभिलेखों की जो खोज है अगला की किस बहुत विच्चु के प्रभाव में असोख ने बहुत धर्म गिराण किया था देखो जब कलिंग का यूद धुआ दो से एक सड़ीशा पूर में भैंकर अक्तपात को देखा असोख ने हिर्देपसीज गया तो गैस उन्होंने उपगुप्त से दिक्सा लेकर कि इन्होंने बहुत धर्म ग्राहण कर लिया और उसी के समय के बाद इन्होंने बहुत धर्म का प्रिचार प्रिचार करना शुरू कर लिया अगला की कौन सा मुगल बास सा असिचित्ता या अनपड़ था राइट हो जाएगा अकबर और आपने देखा भी होगा अकबर बी सबसे प्राचिनवेद कौन सा है रिगवेद में ही गाय से गायत्त्री मंत्र का उलेख किया गया है आप यह भी आद रखेगा कोईशन आपसे पूछा जा सकता है अगला कि किस सुल्तान ने अपने राजधानी दिल्ली से दौलताबाद अस्थाना अंत्रित की थी राइट हुजाएगा मुहांबद बिन तुगलखनी प्रथम पंच वर्से उजना कब शुरू हुई 1951 में प्रथम बार पंच वर्से उजना की शुरूआत की गई चेने यात अगला देखो मनुस्य के सरीन में कुल कितनी हडिया होती है चोटे-चोटे-चोटे बच्ची जानते हैं 206 होती है सुरBe के प्रखास के काँसा बिटामिन प्राप्त होता है बिटामिन D मादा एन अफलीच मचल के कटने से कौनसा रोग होता है मलेरिया के रोग से बचने के लिए हम गाइस कुनैन का प्रियोग करते हैं आपने देखा ही अगला है कि गाइस जो टेलिफोन का आविस्कार है किसने किया था तो अलेक्जांटर ग्राहम बेल ने प्रकास की गती जो है कितनी है ठीक है कि प्रतवी जो है सूरी का चक्कल लगाती है तो यहाँ पर सौर प्रणाली की खोच गिसने कि अगर आपसे पूछा जाता है मेरी पहरी वाई इस परकार क्वेशन तो यह दखना कॉपर निकस के दौरा ही की गए थी प्रकास वर्स का संबंद किसे तो गाइस एस्ट्रोनामिकल यूनिट या ख़गोरी यह दूरी से है प्रकास वर्स का संबंद आप यह भी आद रखेगा आपसे यह भी पूछा जा सकता नेक्स्ट आपके सामने वाई डियर क्वेशन है कि सौरण मंदिर जो है कहा है यह क्वेशन आपके एक्जाम की पॉइंट अभी से बहुत जादा महात पूर्ण है क्वेशन जो है यहाँ पर यह जितने भी लिखे गए है ना 302 से ले करके 379 तक यह हर एक क्वेशन आपके सिंगापुर में यह गाई सुबास साम बोश के दारा की गई तिया स्थापना सिच्छक दिवस पांच सितंबर को मना जाता है जो उक्राष्पतिस और पल्ली डादा के से उनके जन्म दिवस के आउसरवर ठीक है तो दिवस को खेल दिवस मना जाता है तो 29 अगस्त को खेल दिवस मना जाता है या वही क्वेशन आपके सामने भी आ गया कि इसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मना जाता है तो मेजर ध्यान चंद की अगला की विस सुपरियावर दिवस हो यह कम मना जाता है सही अंसरू जाएगा आपका पांच जूल को देखो क्वेशन आपको टफ लगे एजी लगे मॉडरेट लेबल लगे कुछ मतलब नहीं है क्वेशन आपके बहतर क्वाल्टी के हैं एग्जाम में टफगने के क्वेशन की ज्यादा संभावना है तो आप हरे क्वेशन को एक अच्छे दंग से देखिए और अगर आपको यह क्लास अच्छी लगती है तो जरूर कर दिया करूं और इस पीड बढ़ाने से आपको आज हमारी अ दिन बाद कत्ता ही भूल जाएंगे तो इसलिए मेरे प्यारे भाई अच्छे धंग से बिलकुल इत्मिनान से बैठकर के आसानी से देखिए निश्यत की आपको हरे क्वेशन एक अच्छे धंग से समझ में आएगा विस सुपरियाव और दिवस्वेगाई जिक कम मनाया जा बाद लेखिए अबर लोटो को नारedel से गॉत्सके दौर्द पर ही गया जीए दोर्या कर नारे से समझाव निफल्ध से खेंग से 악य घ्जरा में आ करे धाया हूँ तो मेरे बहती घुच्छ से को ऑड़िके दिन्गया आराम हराम है क्या नारा किसने दिया मेरे पहरे भाई देखो जो गाइस आराम हराम का नारा है किसने दिया था तो ये जवाहलाल नहरू जी के दौरा दिया गया था जैजवान जैकिशान का नारा ये लाल बहादु सास्ती के दौरा मारो फिरंगी को ये नारा किसने दिया तो बाजु कातिल में है। सर्फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोड़ कितना बाजु कातिल में है। यहां नारा किस ने दिया तो मेरे पहरे भाई यह दिया गया था राम उप्रसाद विश्मिल जी के द्वारा आप यह भी याद दखेगा कोई से पूछे जा सकती है भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है याद अखना समुद्र गुप्त को सती प्रता के अंत में सबसे अधिक प्रियास जो है एक किस समाज सुधारक का रा ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय या भारत में जो पुनर जाग्रन के जनक कही जाते है राजा राम मोहन राय उनका सबसे अधिक प्रियास राज साथी प्रता के अंत में राम किसन मिशन के असापना किसने की स तो मेरे पहरे भाई ये दिया गया था सुभाज संद्र बोसी के द्वारा अगला आपके सामने माई एक्सपेरिमेंट बिट तुथ उस तक के लेखक कौन थे राइट हो जाएगा महात्मा गानी बारत का सर्बोच छिनागरिक संबान कौन सा है राइट हो जाएगा भारत रत् पूछा जा सकता है और हाली में किसे दिया गया तो याद रखना अमिताब बच्चन को अगला की भाद का सर्बुच्य भीरता पदक का नाम जो है यह कौन सा है तो राइट हो जाएगा आपका परमबेड चक्रा अगला की भाद का सक्सपियर जो है किसे कहा जाता है तो मेरे पहरे बाइब रखना काली राज कों से कौई कांक भी तो की जाने वाले प्रतम ब thyroid को निघ्य जाने वाले प्रतम भारति तो राकिष्र lihat प्रतम भारती उपक्रे का नाम क्या है और इसे कब छोड़ा गया था प्रतम भारती उपक्रे का नाम आरेभट्ट जोकि 1975 में छोड़ा गया था याद रखना आप से पूत आजा सकता है अगला गाइस की जो राइस्वान को बचे जब रही टी कस्ती और दूर था किनारा तब भी भरोसा सिर्फ खुद पर था हमारा बात जो लिखी गए बहुत अच्छी बात लिखी गई यह तो आपको विश्वास करना है वह आपको अपनी महिनत पर करना है बस अगर आपको अगर निरंदरता पर विश्वास है तो निश्ची तकी आपकी एक सीट कंफर्म जरूर होगी सिलक्षन तो आपका हो करी रहेगा बस आप महनत करते रहना मेरे पैरे भाई पुरी जीजान सिद्दत के साथ पहाई करते रहेगा चलो अगला की घेंगा रुक किसकी कमीशी हो कुल कितने भारतिये भासाओं को माननेता दी गई है चीन की मुद्रा कौन सी है राइट हो जाएगा यू यान जो एगाई चीन की मुद्रा है राजधानी अगर आपसे पूछी जाएगी तो यह रखना बीजिंग जो है चीन की राजधानी है रेड क्रॉस के संस्थापक अगला आपके सामने क्वेशन क्या कह रहा है हीमोग्ले वीन की कमी से होने वाला रूप कौन यहीं रह नहीं रहा रहे गई ना सरोजिनी नाइड है ना अगला के दिल्ली में कुत्म मिनार जो है यह किसने बनवाने शुरू की थी आप से यह पूछा जा रहा है अगर आप से यह कहा जाता है शुरू किसने की तो कुत्बुदी नेवक ने पूवण किसने करवाया तो इल्दूतमिस ने पांचवे मंजिल तूड गई थी उसका पुना निर्मार किसने करवाया तो फिरोज तो गलखनी ओके बनारा सिंदो विश्विद्याले या विच्छी हो कि अस्तापना किसने की थी यह संस्तापक कौन थे पंडित मंदन मोहनमाल भी यादखना अर्थ सास्त्र के लेग कोने चालक है जिने हम क कि स्कुल कितने देश सदसि हैं कौन कौन से हैं आठ है कौन कौन से देखो भारत हो गया नेयपाल हो गया बंगलदेश हो गया स्रीलंका हो गया मालदीफ हो गया भूSer Lakia पाकिस्तान अफगारिस्तान यह आठ अइसे देश्व जो इनकेश्य सदसिง अगला क्वेशन है कि भारत की जो त्रट्रीका की लंबाई ये कुल कितनी है पच्छत्र सो सूला किलोमीटर विश्व में जो मीका या अवड़क है इसके सबसे अधी कुदपादन जो है ये किस देश में होता है तो अपने भारत में ही होता है ग्राइंट रगरूड किसने बनवाया लेट सरी बीटामिन की कमी से कौन सा रोग Fergus होता है बहरी बहरी तो मिलता है झे modest अपक्रवरिट और याद्धियागा ङहीं मेरे बहरे भाई मिटामिन की कि इसमें नहींonta है तो देखो दूद में बिटामिन आपके सामने वीटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है अब देखों विटामिन डी वीटामिन डी की कमी से लिए रोग होता है मेरे पहरे भाई एक बात आप और याद रखेगा अगर आपसे यह पूछा जाता है कि विटामिन का आविस्कार किसने किया था तो मेरे पहरे भाई याद रखना फूंक ने किया था किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जनता है तो विटामिन K की कमी से है अगर विटामिन E की कमी हो जाता है तो कौन सा रोग हो जाता है तो बांजपन रोग हो जाता है विटामिन C का रासाइनिक इनाम क्या है तो एसकॉर्बिक अमल है वसा में गुलंसील विटामिन कौन कौन से हैं तो वो हैं A और E इसके साथ साथ आप याद दखेगा K और D ठीक है तो K E D और A यह चार विटामिन हों जो वसा में घुल सकता है तो K विटामिन विटामिन E विटामिन D और विटामिन A और विटामिन से विटामिन विटामिन विटामिनक नाम क्या है तो यह मेरे पहरे भाई सुरीम क्लॉडवाइट यह विया भी अगर कोई ब्यक्ति से सूंग लेता है या तो मेरे पहरे भाई वो हस्ता ही रहता है ना पागलोग की तरह चलो अगला आपके सामने क्या कहरा है इसको देखिए अच्छे टंग से धावन सोडा गाइस धावन सोडा का जो राश्यानिक नाम है क्या है आपसे यह पूछा जा र लासायनिक नामあります, विटामिनD का नेत्रदान में में नेत्र के किस भागा दान किया जाता है किस बिटामिन debate में कोबाल्ट होता है sister कोशिका का पहवर हाउस किसे कहा जादा है तो माइट्रो कांड्रिया को यहां पर कांड्रिया लिखा है कौन डिया नहीं कांड्रिया होगा ठीक थीडी टैप मेश्चेक माफ़ करना तो कोषका का नॉद्क होई है ्याथ लाल अटकट्र कटिकाओं या फिर जिने आफ एक बाइंगे इसका को एक बार लाइक जरूर कर दीजिए मेहनत बहुत लग रही है अगला आपके सामने राश्ट्रिय विज्ञान दिवस कम मना जाता है याद अठाइस फरवरी को कम अठाइस फरवरी को ब्लेट प्रेसर या फिर जिने कहते हूँ आप रक्तदाप या मेरे पहरे बाई बी-पी इसको मापने के लिए हम किसी यंत्र का प्रियोग करते हैं तो इस फिगो मैनोमेटर का प्रियोग किया जाता है कम्प्यूटर की जो पर्मानेंट मेमोरी है क्या कहला तो इसे हम कहते है रोम रोम याने की पूर्ण रूप आ जाए तो गाइस होता है read only memory यह गाइस हो गई थी ने सो साथ के सूरत अज्वेशन में अगला कि 440 में तंजोर का निर्मार करता थे यह कौश्चन नमर 440 था अगला कोश्चन नमर 441 की मुगल सामराट्य अकबर का जन्म कहां हुआ था तो याद रखना अमर कोट के दुर्ग में हुआ अगला की वर्स 2014 का फूटबाल विस्सकब जो यह किस देश में आयो ओजित हुआ था राइट हो जाएगा व्राजील में 2008 का फूटबाल विस्सकब किसदेश में आयू जीत हुआ था था तो रूस में 2014 का कामर्न बेल्थ कहा आयो जी था था तो ग्लासगो में दोजा पंद्रा का कहा आयोजी थुआ था तो न्यूजी लेंड और आश्टेलिया में ठीक है अगला के संसत के दोनों सद्रों के संयुक्त बैठन की अद्धक्षता कौन करता है तो लोकसभा के अद्धक्ष अगला आपके सामने मेरे पहरे भाई की भारत के प सबसे बड़ा उत्पातक देश है मैक्सिको चेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छूटा देश कौन सा है तो टो वेटिकन सिटी ये सबसे छूटा देश है अगला देखों स्वैज नहर जो ऑई एकिन-दो साग्रों को जोड़ती है गयाज ये मैने आपको बहुत किन पहले नहरे सागरों को जोड़ती आपसे ये कहा गया तो यादहना भूमत्री सागर और लाल felt महासागर को आपस में जोड़ने का काम करती है बारत के संगिये छेत्र दाद्रा और नगर हवेली की राजधानी कौन सी है सिर्वासा है अगला देखो छेत्रफल की दिठी से बात का सबसे बड़ा का है तो राजस्तान है सबसे छोटा कौन से भाईया तो वह है आपका गुव प्रतमी दिवस का मनाया जाता है तो यह बाइस अप्रेल को मनाया जाता है अगला देखो क्वेस्टा नमर चान सो उनसाट है कि फूलों की घाटी किस राज़ी में है उत्राखंड में है वर्शो 2011 में नवनेर्मित राष्ट्र दक्षरी सूदान की राजधानी कौन सी है तो अबुल फजल ओप में कप जो ही कि स्केल्स समदी थे तो टेनिस से अदेश वंदू की नाम से कौन जाने जाते हैं तो मेरे पहरे भाई कौन जाने जाते हैं चितरंजन दास असोग चक्त्र में कितनी तीलिया होती है 24 तो दूर पीने वाला बच्चा होगा न वह भी इसका पांसर देदेगा मेरे पहरे भाई अगर आपने अवीता क्लास को लाइक नहीं किया तो एक बार लाइक जरूर कर दीजेगा अगर आपने अवीता क्लास को लाइक नहीं किया तो प्लीस लाइक कर दीजेगा मेहनत लग रहे हैं और मैं आपको एक बात और बता दू कि मैं को कि यहाः तरहएं तेज बोल गला बेढ़ जाए कोई बात लेकिन आपको अवाज किलिए सुनाइब तो मेरे वाई जब आप सेर करेंगे सपोड करेंगे तभी आपको डेली प्लीज को सेयर कर दिया करो अपने मेत्र तक साजा कर लिया करो ताकि उनका भी फाइदा हो और साथ में आपका भी थोड़ा नाम हो कि हमारी पास उन्होंने क्लास किया मतलब हमें कुछ चाहते हैं ना चलो अगला आपके सामने कि भारत में सबसे जो पहली फिल्म थी वह कौन किसने दिन का होता है 120 दिल आपके अग्जामे निया थक्ता है या दोनों कैस्टन आपके एग्जाम में आसकते हैं मैंने यह बात पर हाईलाइट कर लिखा है चलो मानुसरीड की सबसे बलग ग्रंथी कौन सी है तो है आपकी यक्रित ठीक है और सबसे जोटी तो पी उस अगला भारत का प्रथम तेल सोधन सन्यांत्र कहां पर है तो ये गाइस असम के डिगवोई में है यूनेशको यूनेशको द्वारा कलिक प्रसकार जो है ये किस छे में दिया जाता है है द्राबाद में चार मिनार का निर्वार किसे नहीं करवाया तो कुली कुदुपसा की द्वारा करवाया गया कांग्रेश की द्वारा पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहां पारिट किया गया तो 1929 के लाहूर अधिवेशन में कांग्रेश क सबसे पहले पूर्ण स्वाधिनता का फ्रस्ताव पारिट किया गया था स्वैत क्रांधी का समद्र किस्से हैं मित्र यह दूद से यादट ना आपसे यह भी पूठा जा सकता है अगला देखो क्वेशन अगला आपके सामने क्वेशन नबर 478 है भारत का सबसे पूराना चालू रेल इंजन कौन सा है राइट हो जाएगा आपका फेरी क्विन अगला देखो क्वेशन है कि भारत में आपाद काल की जो प्रतम घोशना अयरिक कप की गई जब चेनी अक्रमड के समय si boca़ 2 अक्टूबर можем ज भारत में भासा कह चया पतव पलवा सबसे बाहले किस राज ऐका हुआ हूँ तो मेरे पहरी बाई यह हूँ था आंधुर्देश का भारत में हमला करने वाले जो प्रतम मुस्लिम आकरमर कारी थे ये कौन थे तो यादखना ये थे मेरी पेहरे भाई मुहम्मद बिन कासिंग और इन्होंने कब किया था तो यादखना 712 इस्वी में किसने लिखी कि अधर अगे इन्हों ने इस पुस्तक में लिखा को संदिती है कि स्रीलंका का पुराना नाम क्या है राइट हो जाएगा मेरे भाइब की मनें आ भी आपको बताया है आपने देखा आई होका स्टेनलस इस्टील यह किसकी मिस्रधात्व है तो यह आइरन यानि लोहा प्रतवीप के उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है। महात्मापुद्र ने अपना पहला उपदेश कहां दिया सायनात में या कोईशन आपके एक्जाम में आ सकता है बार बार रिपीटेड हो रहे हैं मतलब इंपोर्टेंट है। अगर आपसे यह पूछा जाता है कि गायत्री मंत्र जो है किसको समर्पित है तो याद रखना मेरे पहरे भाई चोटी आत्में या कहीं के आपको एक्जाम में इस प्रगार भी मिलेगा। कि मानु शरीर में बोजन जो है, इसका सब्चियरिक पाचण जो है यह किसमें होता है, तो मेरी पहरे बाई, चोटी याद में होता है आनुवान सिक्ता के नियमों का प्रतिपादन किस ने किया तो Gregor Zorn Mindele ने किया था यादटना है मेरी प्यारे भाई अगला माने उदारा सबसे पहले किस सिध्धान्तों का प्रियोग किया गया चोटे-चोटे बच्चे जानते हैं तांबा हो जाएगा है न बाल पेन बाल पेन जो ही किसके सिध्धान्त पर काम करता है इसका अंसर आपको बताना है थोड़ा सा यह हो गए आपका मेरे प्यारे भाई सूरिया और सूरि के बाद जो है वह आपका बुद्र उसके बाद है शुक्र उसके बाद है प्रतवी उसके बाद है आपका मंगल बुद्र शुक्र प्रतवी मंगल और उसके बाद है आपका बहस्पती उसके बाद सनी उसके तो यहां पर आप देखो सूरी के सबसे नजदी की अगर आपसे कहा जाएगा तो बुद्र प्रतवी के सबसे नजदी की अगर आपसे कहा जाएगा तो शुक्र ठीक है और ब्रहस्पदी की सबसे नजदी की अगर आपसे कहा जाएगा तो आप करेंगे मंगल याद रखना मेर रात रात भर जाग कर पढ़ना शुरू कर दू क्योंकि किसमत के सितारे तभी चमकेंगे जब नेंडे आपकी अधूरी हो बात कितने वाजवाब लिखे गें हैं ना मेरे पैरे भाई अगर आपको अपने सपने पूरे करने हैं जीवन में अपने लक्ष को प्राप्त करना है तो जो सामी विवेका न הם चीने कहा था मेरे पैरे भाई क्या कहा été कि उठो जागो और तब तक न रुको जब तक आपको तो क्यों कि किसमत के जो सितारे हैं ये तभी चमकेंगे जब नीडे अधूरी रहेंगी तो मेरे प्यारे भाई मेहनत करो पुरी जीजान सिद्धत लगा दो पुरी ताकत लगा दो अगर कहा जाए तो गाईश आप किसी भी कौर्णमेंट साथ की तयारी कर रहे हैं अगर आप यह मान कर चलें कि हमारे पास यह लाश्ट और गोल्डन चांसे तो आप अपने तयारी में थोड़ी और भी धार दे सकते हैं तो मेरे प्यारे मित्रा मेरे भाई वहन आप पूरी ताकत लगा दीजे इस बार पुरी सपने लगा दीजे अपने सपने को पूरा करने के लिए जिजान लगा दीजें कि आपका। कहे दे कि ये तू नहीं या फिर ये तुझसे नहीं हो पाएगा तो मेरे पैरे भाई इस बात को ना सुनने के लिए आज आपको मेहनत करना पड़ेगा संगस करना पड़ेगा ठीक है तो क्लास को शेयर कर दो अपने प्यारे भाई तक मित्र तक बहन तक इस क्लास को साजा कर तो उन्हें भी इसका लाव मिले और आपका भी गाइस थोड़ा मतल़ा बरे लेसंस बढ़े की उन्हें हमारे प्लास क्लास शेयर किया ठीक एक कुछ समझ के क्लास करते हैं तो मेरे पैरी भाई एक बार साजा जरूर कर लो इस क्लास को अपने प्यारी भाई में दक सेयर कर दो चाहिए आपका वाटसब ग्रूप याप वाटसब चला रहे आपने में प्लास के बारे में क्लास की बारे में जानकारी दे सकती हो थीक है तो क्लास को शेयर जरूर कर दिया करो मेरी प्यारी भी करें को कोईशें नुमर 501 सुबसंख्या मनुष्य की आँख में किस वस्तु का प्रत्मिम्म यह कहा बनता है तो या दखना मेरे प्रत्मिमा का संचनन जो है यह किस दौरारे होता है मेरे पहरे बारी बीकिणन के द्धारा होता है लिखा है मैंने भाइ बीक्रण अगला की दीन ने याई डी ऑक्सी राइबो नइकलिक एसिड की जो दूई गुणित कुंडली का पता है यह सबसे पहले किसने लगा था याद रखना यह लगया था Watson और Crickley अगला धोने की तेवर्टा किसमें वापीज आती है तो decimal में वापीज आती है मदुमख्य पालन क्या कहलाता है Epiculture कहलाता है याद रखना मेरे प्रिष्ट को प्रथम प्रिष्ट को हम क्या कहते हैं किसी भी website के प्रथम प्रिष्ठ है मेरे प्यारे भाई इसको क्या कहा जाता है होम पीज कहा जाता है ठीक है अगला गाड़ियों में पीछे का द्रिश से देखने के लिए किस दरपड़ का प्रियूग किया जाता है तो उत्तर दरपड़ का प्रियूग किया जाता है अगला देखो सामानने परिस्थितियों में जो हवा में ध्वने की गती है यह किदनी होती है तो यह होती है गाई से 332 मीटर प्रतिस सेकेंड वह एक मात्र गड़ा कौन सा है जो अपने धूरी पर पूर्व से पक्सिम दिसा में घुमता है रहे होगा आपका सुक्रा सुरी में सबसे अधिक कौन सी गैस भड़ी हुई है तो हाइडोजन है बाद भी हीलियम भी इसमें संभली थैं अगला की प्रतवी से दिखाई देने वाला सबसे चमकील अगरा कौन सा है तो वह है मेरे पहले भाई सुक्रा या वीनस सौर मंडल की आयो कितनी है तो यह आपका 4.6 अरब वर्स ठीक है 4.6 अरब वर्स है अगला आपके सामने क्वेश्चन है कि कौन सा पुछलतारा 76 वर्स बाद दिखाई देता तो 15 क्लोमेटर के लगबग है हाला कि मुझे यहां पर यह लगबग लिखना चाहिए मैं लगबग नहीं लिखा मापकरना यहां पर लगबग आपका इस 15 क्लोमेटर के लगबग हो जाएगी सूर्य का प्रकास प्रतवी तक पहुंचने में कितना समय लिपता है अब देखो कब और कहां किया याद अखना बाद नहीं जो पहला परमाणुत परिक्सा रही यह 14 मई 1974 को राजस्तान के पोकरन में किया था आपसे पूछा जा सकता है एक्जाम के दिश्टी से इंपोर्डन कोईसे ने आपके एक्जाम में यह कोईसर पूछे जा सकते हैं कंप्यूटर क कि उपचार में जो परियुक्त उत्कृष्ट गैस है वो कौन सी है तो वो है गाइस आपके रेडॉन रेडॉन जो यह कैंसर के उपचार में परियुक्त की जाती है अगला देखो मोनेजाइट बालू में कौन सा खनीच पाया जाता है सही हो जाएगा आपका थोरियम अगल अग्सक्ता है इनका पूरा नाम है कार्ल लैंड इस्टेनर लिखा गया है या रखना ब्लेड ग्रूप की खोज वेगाईजिक कार्ल लैंड इस्टेनर के द्वारा की अलुमीनियम का आजस की क्या है यह बॉक्स साइट आ सकते हैं पहला कृत्रिम उपग्रे कौन सा है तो सुपा सबसे पहला रूज की दोरा बनाया गया था इस पूतनिक फर्स्ट यह पहला कृत्रिम भारत की बात की जाएगी तो आरिवर्ट किया जाता है राइट हो जाएगा आपका डाइडेमों की दोरा अगला आपके सामने इसका अंसर आपको बताना है साधी क्वेशन इसक क्वेशन इसके बाता है रिक्टर पराइन काते था यह पूरा नाम कहा जाया तो रैंडेम एक्सेस मेमोरी यह कंप्वेशन इसका पर ढूप सकते हैं वह पतल में सबसे आधि कौन सी ने तो बरी सबसे नीचली सटा को क्या काते यादथन ने प्रितवी को एक डिगरी देसांतर घूमने में लगबग लगने का समय चारे मिलिट का है ठीक है प्लाश्टर आप पेरिस किस से बनता है मेरे पहले भई जिपसम से बनता है मचलिया किसकी साहिता से सास लेती है तो गलफड़ों की साहिता से याद अखना और रिम पाँ पंपर बनाने की क्रिया क्या निकालना या दूघ को मतना यह सारी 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 अफटेंडें बलपर आधारी ते पूछा जा सकता है मुंबई में और आप से पूछा जाता है कि जो असापना है यह कब हुई तो मेरे पहले याद रखना इसकी असापना हुई थी अप्रेल 1935 में कब हुई तो तो इसकी सब्सक्राइब क्यूंता मैयुए सब्सक्राइब कर्या करना सिंगहासन के अपने साथ स्वादेस चलातर अब दिक है इंहोंने कोही מिर और मयूर सिंगहासन के अपने देश चला गया कॉन तो नादिर साथ बाद में सबसे पुराने परबत श्रिंक ला कौन सी ये तो वह अरावली वर क्यों या परफत्माला भाःःति के तल का लगबग कितने पर्शित पानी धरती के तल पर लगबग 71 परसंट पानी है कि अगला है कि भारत कि सब्से लंबी असलिय सिमा किस देश के साथ लगती है तो बहुत जानते हों गया हमारे सौर मंदल का सबसे बढ़ा गरह कौन सा है मेरे पहरे भाई रहस्पती है स्वjuna मंदल में सबसे ज़्याधा वाला घ्रहा कोंज सा है वह क Conc pourquoi किस लिगार का जाता तो तो कोशी को बंगाल का सोक अगर आप से क้ जाएगा तो याद रखना दांगोदन नदी को बंगाल का सोग दांगोदन नदी विःकार का शोप तो कोशी दी इसमें कोशी जोए गाई यह फान पर भी चल रही है आपने देखा ही होगा गैस सिलेंडरों में गैस लीकेज का पता लगाने के लिए उसमें किस गंद यूपती पदार्श को मिला जाता है जैसा आप जानते ही गाईस की जो व्यूटेन होता है और नही कि दीए फाने को वी कुछ भी भीनेज हो रहा हूं तो उसकी कदा से मुझेे पता चल जा है कि गिस इसमें आपकी Whole Life मिक्सर आप जाता है तो ώं मरD की नियां पर आपका बिल्कुराः हुआ ही एम्पोटेटें आके आपके एक्षाम केर्षटी से क्वेशन नमबरreh जांग यह थोड़ा गाई जहां पर यह मिस्टेक है 304 नहीं वाई मंदल में सबसे अधिक किस गैस का प्रतिशा थे नाइट ओजने कितना है भाईया तो यह आपका 78 परसेंट ठीक है आप से भी पूछा जा सकता है याद रखना साध मैंने लिखा भी कहीं है उसके पो गया 78 परसंट है ठीक है अगला कोडाल की मंदल कि इस प्रदेश में में तो यह है उसामें या उसका में किसे अलग होकर कि 1971 में बंगलादेश का निर्मार हुआ था तो याद रखना में पाकिस्तान से यह बाग डेश ही थे है ना बाद में बंशच्याइस जब www. कि आ GOOD कि दोरा किया तो आभी यादर्खना एक किड क peng में कितने वाइट होते हैं अभार्दे-राश्टी कोंग्रेश की 1929 के एडिहासिक अरिवेशन की अधक्ष्टा किस ने की थी तो जमाहलाल नहिरुजी ने की थी केंदरी एसंबली में बंफएकने में भगट सिंग का जो साथी था वा कौन था मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कप की 1940 या 1940 ने अगला कुछ ने की कामन वील पत्रिका का प्रकाशन किसे ने किया था एनिवेसंट ने किस एक मात्रा भारतिये को अर्थसात्र में नोबल पुरस्का मिला तो आमर्तिसेन को आठासोचपन में बिधवा पुनरविवा कानूनकी किसके परियासों से बनाया गया था इसका अंसार आप सभी को बताना है आङजह को सही अंसर हो तो जाएगा आपका आए शोल चान विध्या सागर के परियासों से चलिए और पांसोग अनसर किया prevention पकी सामने है कि लाइड कैनिंग ने नवंबर 1858 में कहां आयोजित दर्बार में भारत में क्राउन के सासन की गोस्तनाग की देखो यह क्वेशन आपको थोड़े टफ लग रहा होगा लेकिन एक्जाम में टपकने के जादा चांस है यह क्वेशन आपका इंपोर्टेंट है हो जाएगा आपका वो हो जाएगा हैदराबाद के निजाम में नेश्ट है आपके सामने भारत के सबसे अधिक बड़ी जनजाती कौन सी है मेरे पहरे में तो याद रखना गांड जनजाती जो है यह भारत के सबसे बड़ी जनजाती है यह क्वेशन आपके अग्जाम में आपके टपक सकते हैं यह question तो इसका answer आप याद रखिएगा अगला आपके सामने question number 562 है भारतिय राष्टे कॉंग्रेस की प्रत्थम महिला अद्दक्च कौन थी सही answer हो जाएगा आपका एनी बेसंट जो भी बताने एनी बेसंट बिल्कुल सही हो जाएगा सहीद ए आजम के नाम से कौन जाने जाते हैं सही हो जाएगा सहीद ए आजम भगत सिंग अगला किस योजना के फलसुरूप भारत का विभाजन हुआ तो माउंट एवेंटन योजना के फलसुरूप राइट होगा मेरे पैरे भाई अगला question आपके सामने है question क्या कह रहा है 565 number question है कि जन्रल डायर जो की जलियावाला बागत्याकान से जुड़े हुए है कि हत्या किसने की थी मैंने आप सभी को पहले ही बताया मेरे पैरे भाई 13 अप्रेल 1919 को पंजाब की अमरिस सर में जलियावाला बागत्याकान गेटित हुआ और इसका बदला लेने के लिए सर्दार उदम सिंग ने जन्रल डायर की हत्या कर दी थी तो किसने की सर्दार उदम सिंग ने बंगाल के भी बाजन कब और किसके दोरा किया गया था 1905 में हुआ था गवरिनर लाड करजन की दोरा यह क्वेशन आपके एक्जाम में आ सकता है याद रखना भारत में उच्छी ने आले की संक्या कितनी है 24 है प्रतम लोग सबाज दक्ष कौन थे हैं जीवि माउलंकर या जिनिगार गनेश वासुदियों माउलंकर के नाम से भी आप जानते है समयदान सवा का अस्था यदक्ष किसे चुना गया था तो सचीदान अंदिश चिनहा को मेरी प्यारी भाई याद रखना अगला आपके सामने क्वेशन नमर पांसो सतर है कुछी पुड़ी निरत्य सहली मुख्यता किस सराज्य से समंदित मानी जाती है यह क्वेशन आपके अग्जाम में आ सकता है इंपोर्डेंट है याद रखना मेरी प्यारी भाई कुछी पुड़ी निरत्य सहली जो है यह आंध्र प्रदेश में मानी जाती है मुख्यता किस सराज्य से समंदित मानी जाती है सही अंसर हो जाएगा आपका केरल जी अगला है कि भरत नाट्य मुख्यता किस सराज्य से समंदित मानी जाती है तो तमिल नाट्य कथकली जो यह कहां की है तो यह केरल की यह जागा है जो कोईसंस आपके सामने आज अभी आप इस समय देख रहे हैं यह बहुत जादा जरू कि अगर आपने अभी तक इस कुलास को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो भई यह बहुत नमेहनत लगती है मेरे प्रारे मित्र प्लीज लाइक कर देजिए सभी में तो एक बार क्लास को दिल की घहराई से लाइक जरूर कर देंगे भारत में प्रतम बगु उद्देशी य किसे अपना राजिनीती गुरू मानते थें सही एंसर हो जाएगा आपका गोपाल किसन गोखली को जो भी डियर पहरे भाई गोपाल किसन गोखली बता रहें बिल्कुल राइट हो जाएगा अंतराश्टिय सांती एवं सुरक्षा को बनाए रखने की जिम्मेदारी 1913 में सबसे पहले नोबल प्रसकार से नमाज आ गया था अगला आपके सामने कि मिली योजना जो है ये किस वर से शुरू की गई सही अंसर हो जाएगा 1995 में मांगलादेश का राष्टगान कौन सा है और इसे किसने लिखा आमार सोनार बंगला ये रभिना टेगोर की दौरा लिखा गया याद रखना अगला है कि लोधी वस का संश्ञा सोधन को मिनी कांस्ट्टेशन कहा जाता है अगला है कि गोता खोर पानी के अंदर सांस लेने के लिए कौन कौन सी गैसों का मिस्रन ले जाते है तो मेरे बहेरे भाई याद अखना आक्सीजन और helium gaso का misran लेकर जाते हैं गोता खोर पानी के अंदर ताकि वो आसानी से सांस ले सकी तो right यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका oxygen और helium gaso का misran लेकर जाया जाता है अगला आपके सामने question है कि homeopathic questions आपक कौन है right हो जाएगा honeymoon फालों को पकाने के लिए कौन से गैस उपयोग में लाई जाती है सही आंसर हो जाएगा एथिलीन गैस भारतिय राष्टिय कलेंडर का जो पहला माह है यह कौन सा है सही आंसर हो जाएगा चैत्र ठीक है जो गाइस अगला question आपके सामने है कि पंडी तहारी परसाच चाहरस्य जो है यह कौन सा बादियंत्र बजाती है सही आंसर हो जाएगा बांसुरी अगला भारत के जो प्रदान मंतरी बनने के लिए कम से कम जो आयू है यह कितनी होने चाहिए देखो भारत का प्रदान मंतरी बनने के लिए उम्र जो है कम से कम 25 वर्स पूरी होने चाहिए अगर 25 वर्स उम्र पूर है तो आप भी बन सकते हो भारत के प्रदान मंतरी ठीक है चलो अ करना तक आए आपके अग्जाम में यह कोईशन टफक सकते हैं अग्जाम के दिश्टी से आपका यह कोईशन इंपोडेंट है अगला आपके सामने कोईशन नंबर पांच सो बानने में है मैं कमोहन रेखा जो है यह किन दो देशों के बीच सीमा रेखा बनाती है भारत और ची इबिचा हमाट यह आपका नेयापृ आप armour हैं अगला है आपके सामने के विश्ट्रव का सबसें नंचा सिखर मांट मॉ्ट ऑरिस्ट है इंध किस देश में हैं राइट हो बिल्कुल सही हो जाएगा पर एक यहां पर निर्विरोध चुने जाने वाले एक मात्रा राश्ट पती हो जाने इनके विरोध में कोई भी गईश्च चुनावग लडा ही नहीं था संसार का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा कौन सी नदिया बनाती है राइट हो जाएगा गंगा और बनंबबुत्र नदिया सिंदुगाटी सबिदा का बंदरगाह वाला नगर कौन सा है तो राइट हो जाएगा आपका लोथल सब्सक्राइब करते रहेगा अगर आप पुरी जीजान सिद्दत के साथ लगे हैं तो निश्चे दे की सिलक्षिन तो ही जाएगा अगर आप चैनल पर पहली बार आएं एक्जाम रूची बार यह विजिट किये हैं तो प्लीज जो भी बार आ रहे हैं वह नीचे एक लाल खल अंदिक्रा वोगा उसको दवा करके सब्सक्राइब कर लेंगे तकि आने वाली हर लाइफ क्लाश को जो इन्यक्यामें मिला करें देखो 112 पेज को हमने कंपलिट कर लिया है और पहस्प्लीट कर लिया है तो बहुत ज्यादा आप नहीं रहे घए हैं मेरी पहरे बाइए वह से भी हम complete कर लेंगे ठीक है बहुत जादा आपका नहीं बचा है तो देखो गाइस सब को सब कुछ विराशत में नहीं मिलता है कई रातें पीतानी पड़ती है किताबों के साथ बात कितनी गजब लिखी गई है न देखो गाइस विराशत में सब कुछ नहीं मिलेगा आपको धंदौलत मिल जाएगा तो आपको इज़त नहीं मिलेगी इज़त मिल जाएगा धंदौलत नहीं मिलेगी या गाइस कहों तो सब कुछ तो आपको मिलेगा नहीं चलो मालिया मैंने आपको धंदौलत में मिल जाएगी इज़त भी आपको मिल जाएगी विराशत में क्योंकि कि अगर आपके दादा काका जो है वो अगर इज्जत है उनका हो रहा है ना उनकी अगर समाने हो रहे हैं सब जगए तो आपको भी होगा लेकिन गाइस अगर उनको ग्यान है तो आपको ग्यान नहीं होगा कहने का मतलब है आपको पढ़ना पड़ेगा तभी आपको ग्यान हो अपने सपने को पूड़ा करने के लिए अप उसके इलिजबल हो पाते हूं समझ गए ना तो मेरे पैरे भाई मेहनत करते रहो 600 कॉश्चन कंप्लीट हो गए है 300 कॉश्चन आपके और बचे हैं थोड़ा सा गलब ज्यादा बैठ गया है फिर भी मैं कोशिस कर रहा हूं कि हुआर एवं तबले का जनक मांडा जाता ए मेरे प्यारे मित्र राइठ होगा अपका अमीर कुश्रुकू अगला विष्चु का सबसे उच्छा पथार कौन सा यारग रखना पमीर यांतिब्बत का पथार यह रख जो है विष्चू का सबसे उच्या पथारे गया और इसे संसार की छत संसार की छत के नाम से भी जाना जाता है यादर्द योजनायों के अद्धक्ष कोन होते पड़्दान-मंतरी होते हैं सेकंड टाइप रिपीट है वनस्पत घी के निर्वार में कौन से गयस परियुप्त होती है भया हाइड्रूजनव अगला इंगलें को पार करन प्रिष्ठिय तनाव मानम निर्मित प्रथम रेशा कौन सा है नाइलाउन अस्पष्ट प्रतिदोनी सुनने के लिए स्रोता इवं प्रावर्तक के बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए सत्रा मीटर किस माध्य में प्रकास की चाल सबसे अजिक होती है निर्वात में जो कि ध्वनीस में सेंचर नहीं कर सकती किस रंग के में प्रकास का प्रकीरण सबसे अधिक होता है बैगनी में सबसे अधिक तो लाल में सबसे कम होता है अगला आपके सामने वानों की हेड लाइ इन सबी को हम प्राथमिक रंग के नाम से जानते हैं वाय। यांड के टाइरों में कौन सी गैस भरी जाती है तो हीलियम क्योंकि हल्की गैस होती है टांका धातु या सोल्डर में किस धातु का मिस्रे टांका जैसे ही गाइस आप घर में लाइट या कोई भी अगर इलेक्ट्र रोग जो है शरीर की किस अंग से समन्दित है राइट हो जाएगा आँख विस्व की पहली महिला आंत्रिक छियात्री का नाम है विलेंटाइना चलू अगला क्वेशन आपके सामने क्वेशन है कि औरिजन आफ स्पीच बाइनेच्रल सेलेक्शन यह जो पुस्तक है यह किस सिद्धातों का आयस के सही हो जाएगा पारा खा या फिर मर गरीगा एक मिनिट वेट कीजिए वहिया अगला है आपके सामने की कान सा यंत्रा दूद में पानी की मात्रा मापने के लिए प्रियोग किया जाता है जैसे दूद की सुधता दूद का घनत्वा या दूद का चाहिए जन्तर का प्रियोग करते हैं लैक्टो मेंटर का हाइडूसन पर आदारी ठीट लागरा किस से कमी से होता है भीटामीन की कमी हो जाती है तो पेलागराु की सिखार मचलियों के यक्रित से तो च्याम मिलता है उसमें किसे प्रचुरता होती है विटामीन डी की बूस पानी का घनत तो अधिक्तम किस तापमान पर होता है चार डिग्री सलस्यस पर होता है मेरे पहरे भाई अगर आपने अवीतर क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार सभी मेतर क्लास को लाइक जरूर कर देंगे मेरे मित्र आप सभी जानते हैं मेहनत हम आपके लिए कर रहे है पूरी जिजान शिद्दत लगाये हुई हैं तो जिम्मेदारी आपके बनती है यह फ़र्ज बनता है कि कम से कम आप क्लास को लाइक कर ही दिया करो तो मेरे पहरे भाई अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो एक बार सभी मित्र क्लास को दिल के गहराई से पहले लाइक कर दो फिर आगे बढ़ेंगे मनुष्री का वैज्यानिक नाम है होमो सेपियंस क्या है होमो सेपियंस विटे संसत के लिए चुने जाने वाले पहले भारतिये कौन थे राइट हो जाएगा दादा भाई नियुरू जी जेने भाद का वयोद्ध पुरुसमी कहा जाता है बाद की किसराज में चावल का सबसे क्यादिक उधपादन होता है याद रखना मेरे पहरे भाई पस्य मंगाल में भाद में ब्रह्मा जी का एक मात्र मंदिरे कहां परे तो राजस्तान की पुसकर में हैं पागल कुत्य के काटने से कौन सा रोग होता है तो रैवीज या फिर हाइड्रोफोबिया नामक रोग हो होता है राइट हो जाएगा आपका वह जाएगा उपराश्ट्वती दो बार नोबल प्रुसकार प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है राइट हो जाएगा मैडम मैरी कुईरी अगला कि सार्क का या दच्छेस का मुख्यालय कहां है राइट हो जाएगा नियापा का सरोजिनी नाइडू क्वेश्चन नमर 622 से सन 1983 की विश्चु कब बिजेता भारती क्रिकेट टीम के कफ्तान कौन थे हैं सही हो जाएगा कपिल देउ अगलाय की राश्ट पती राजिसभा में कितने सद्ध से मनुनीत कर सकते हैं कुलमिलाकर के बारा अगलाय की नोबिल उत्पाधन किस राज में होता है उत्तरप्रदेश में इसी वजए से उत्तरप्रदेश को। चीनी का प्रभावित करता है दानत और मसूरों को अगर पाइरिया रोग हो जाता है तो दांत और मसूरे को बहुत ज़्यादा प्रभाव इससे होता है ना तो राइट हो जाएगा आपका दांत और मसूरे को अगला आपके सामने नाशिक किस नदी की किनारे हैं तो राइट होगा आपका गोदावरी राश्ट्रप यांब को सबस्क्राइक दिलाते हैं यए में आपके एक्जाम में घाली में आलरे ह क्जारण कि मुद्रा कौंशी है या दखना नहीं के राजदानी टोक्यों मुद्रह एन इंडियन Military Academy मिलेटरी Academy कहां इसी था है यानि भारतिये नौ सेना आकादमी या गाइस एंडिये की जो आकादमी कहां है मेरे पहरे भाई देहरा दून में हैं माउंट एवरिष्ट पर चणने वाली पहले भारते महिला बचेंद्री पाल हैं अगला कि डेविस कप का संबंद किस खिल से हैं सही हो अगला आपके सामने संसत का उच्छ सदन कौन सा है राइट हो जाएगा आपका राज्य सभा पंच अदंद्र के लेका कौन है मेरी पहरे भाई तुबिस्तनो सर्मा है 1954 में हुआ भारत चीन समझाओता किस नाम से जाना जाता है इसे हम पंच सील समझाओता के नाम से जानते हैं 1954 में हुआ था भारत और चीन के बीच अगला आपके सामने सन 2010 में फुटबाल विश्यकप किस देश ने जीता था सही हो जाएगा आपका इस्पेन ने अगला आपके सामने मेरे पहली भाई राष्ट्रिय रक्सा आकादमी कहां है जोगा इस नेशनल टीफेंस अकेडमी है यह कहां है तो यह पूना के पास खडगवा साला में डिस्कवरी आफ इंडिया नामकुछता किस ने लिखी जवाहल लाल नहिरू के दोरा लिखी गई थी एक सोस्त मनुष्य का हिर्दे एक मिनट में कितनी बार धड़कता है कुल मिलाकर के 72 बार बाहत में पहली बार जनगरना कब हुई बहुत है अगला आपके सामने कि लाई हरोबा किस राज का लोक निरते है सही हो जाएगा आपका वो हो जाएगा मड़ी पूर का अगला है कि भायत के किस राज में रबर का सबसे अधिक उत्पादन होता है केरल में कोलकत्ता जोई गाईजे किस नदी के किनारे हुगली महत्मा गांडी दोरा जो साबर मती आसरम की अस्थापना की गई वह कहां पर की गई थी सबसे पाहले राइट हो जाएगा महत्मा गांडी जी के दोरा साबर मती आसरम जो है यह आहमदाबाद में अस्थापिक किया गया था तो राइट होगा आपका यहां पर तो गाई सो जोड़े होते हैं या कहा जाए तो जोड़े मतलब 46 इसमें समलित होते हैं अगला आपके सामने क्वेशन है कि चंद ग्रहंट कब लगता है तो देखो चंद ग्रहंट जोई हमेशा पूर्णिमा के दिने रखता है और भारत छोड़ा अंदुरन कब शुरू हुआ 28 अगस 1922 से भारत छोड़ा अंदुरन की शुरुआत की गई मानस रिट का सामाने रख्यदाव कितना होना चाहिए तो असी से लेकर के 120 मिलीमेटर की अगला आपके सामने कि उत्तरी गोलार्द में सबसे छोटा दिन कव होता है तो 22 दिसंबर को राम चरीत मानस किस ने ने यह दाव किसी यंत्र से मापा जाता है सही हो जाएगा आफकाव घृर्मीटर से हरयाला का पहला महिला विस्विद्याल कॉन सा है कहां है राइट हुद्याइगा भगत फूल सिंग महिला विशु विद्याले खानपुर कलाम में है जो कि सोनी पत जिले में पढ़ता है अगला के टेस्ट मैंचो की एक पारी में सभी दस बिकट लेने वाले पहले भारते कौने अलिल कॉम्मले हैं याद अखना अगला आपके सामने कि सन 2018 में फुटबाल विश्चो कफ का आयोजन जो है ये कहां हुआ था कहा हुआ था मेरे पैरी भाई रूस में संसार में सबस्यादिक जनसंग के अवाला देश कौन सा है तो वो है चीन अगला आपके सामने क्या कह रहा है कि सर्ब ग्राही रखत समूब कौन सा है सही हो जाएगा आपका एवी सर्ब ग्राही और ओ सर्ब जाता होता है और सायों अंदोलन जो यह किस वर्ण सुरू किया गया है तो 1920 में अगला की पैनाल्टी श्ट्रोक जो यह किस खेल से परियुक्त होता है तो हो किसी अगला आपके सामने किसने की राइट हो जाएगा गुरु नानक नहीं हुड़े अगला आपके सामने की जो गाईज या कोशिशन नवर 6-9 है कि भारत में जनगन्नक कितने वर्सों के बाद होती है याद रखना मेरे पैरे भाई दस वर्सों के बाद होती है अगला कि में गदूत की रचना किसने की तो राइट हो जाएगा आपका काली दास ने अगला कि मारत की सतंतरता के समय ब्रेटेन के प्रदान मंतरी कौन थे तो मेरे पैरे भाई याद रखना क्ले मेंट एटली जो है यह गाईज उस समय ब्रेटेन के प्रदान मंतरी थे अगला कि एकजीमा रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है सही हो जाएगा आपका तच्छ सबसे बड़ा महासागर कौन सा है प्रसांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है अगला की पैनल्टी की सब्सकेल में परियुक्त होता है सबसे पहले किस्षे दिया गया था तो आसा पूर्णा देवी को यादत ना चलो अगला आपके सामने की भारत का जो सरवोच्छे खेल परियुक्त है कौन सा है राजी उगांदी खेल रटन परियुक्त है परियुक्त है तो राइट हो जाएगा आपका 1961 दो सो क्वेश्चन आपके और से बचे हैं अभी जल्द हम इसे भी कबर कर लेंगे बस मेरे पहरे भाई आप सपोर्ट बनाए रखेगा क्लास को लाइक सेर करते रहिए अगर आपने लाइक नहीं किया तो लाइक करते रहिए चलर पर पहली बार आए तो सबस्ट्राइब क को मिटाना इतना आसान नहीं समझ गया न मेरे पहले भाई जब आप च्छोटे होते आप को पैंसिल दी जाती है कि आप से लिखें जब बढ़े हो जाते हैं तो पैंसिल की मदले में पें दिया जाता है ऐसा है इसलिए ताकि आप यह समझ जाओ कि अगर अगर आप गल्ती क करूंगा तो कैसे हो पाएगा ये बात बिल्कुल सही गलतियां करोगे तब ही जिवन में सपल उपाऊगे लेगन ये बात बिल्कुल गलत है कि आप गलती करो और उसे गाई जो फिर से सुधाने की कोशिस न करो ये बात बिल्कुल गलत है ना तो मेरे पहरे बाई अगर आपक तो मेहनत ही आपको अपने मेहनत पर विस्वास रहाए की जो आपके किसमत में नहीं नहीं होगा न भीमिल जाएंगा बस मेहनत करते रहो जुरून नामक सब्द आपके अंदर हमेशा रहना चाहिए यह सब्द अगर तो निश्य दे के सिलक्षन आपको हो जाएगा इसकी अपने मंजल तक जरूर पहुन जाएगा आईए इस यासा के साथ आगे बढ़ते हैं अगला की भात की जो मानक समय रेखा ये कौन सी है देखो ये साड़े बैसे डिगरी पूर्व देशांतर से जो की गाइस इलाहवाद इस आपके नहीं से उजड़ती है याद रखना शाड़े पांच घंट आगे ये जानते होंगे आप सभी हैं ना कि अ इसका कुछ्राइचा पर्सकार पाने वाले पहले वारतिये कौन थे याद रखना मेरे पहले बैदी बिनुश भावेज होई मैंके पुरसकार से सम्मानि पहले भावशन है कि मोनालिसा जो किसकी भी ωिख्ष्थ प्राइब पर्णाई थी टुंढ़ीत है कि यहाँ पर आपका लिएथा पर चीन नमगर 703 वाला यहीज करने तो नुट्स है लिख़ाई लिखहालै स्वांग स्वांग जो एकिस राज का लोग ने रिते भाई यह अगला कोई विदेख धनविदेख है या नहीं इसका फैसला कौन करते हैं लोग सबाद दर्च अगला देखो अंतिमुगल समराथ कौन थे राइट हो जाएगा बहादुर साह जफर्दुति यह अंतिमुगल सम प्रतिबंद लगाने वाला विश्व का पहला देख कौन सा है राइट हो जाएगा भूटान जिसकी राजदानी थिंपऊे जो कि रिचनाई यह यह जो उपन्यास का रहें क्या नाम है इनका अगर कहा जाएगा बचपन शंवरी को भाड़ सरकार का सम्मेदानिक मुख्या कौन होता है एक प्रेसिडेंट या राष्ट पत़ अगला है कि सम्मेदान सलसोधन द्वारा मॉलीक करतव्यों को सम्मेदान में जोड़ा गया सही हो जाएगा बैरिस्वे संभिदान संसोरन नमक कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांदी ने कौन सा आंदोरन सुरू किया था समिने अवग्या आंदोरन की सुरुवात की गई अगला है कि उपराश्ट पती का चुनाव जो है यह कौन करता है क्या रखना मेरे पहले भाई उपराश्ट पती का चुनाव कौन करता है संसत के सदस्य करते हैं विजय स्थम्भ कहां है तो यह चित्तोर गर्मिदी विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग जो की ट्रांस और जहरों को जोड़ता है राइट होगा परसेंट पीट सबर्ग से से ले करके ब्लादी वोस्तों तक अगला आपके सामने की अमरकंटक किस नदी का उद्गमस्तल निर्मदा का है बाद में जिप्सम का सबसे उद्पाद किस राजी में होता है सही अंसोदेगा राजिस्थान मे अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपणी ने भारत में अपना पहला कार खाना जो एक कहा लगया था क्या दखेगा गुजरात के सूरत में आइन एक बड़ी पुस्तक किस ने लिखी है मेरे पैरे भाई तो अब फजल ने लिखी है अगला की बुली सब्द की स्खेल से अगला आपके सामने जीलों की नगरी जीलों की नगरी कौन सा सहर कहलाता है तो उदैपूर आरे समाज के सापना कब कहा की गई मूंबई में की गई 1875 में प्राचिन वे कौन सा है सिक्षा दिवस सबका जाएगा तो ग्यारा नोंबर या रखना किसके जन में दिवस को सिक् खलाम आजाद उनके जन वदिवस के रूपने भाबा परमाडू अनसंधान के इंदर कहा है तो मुंबई के ट्रामबे में है अगला की 1928 की बार्दोली अंदोलन का नेत्रत्वा किस ने किया था या रखना मेरे पहरे भाई सरदार बल्लबाई पटेल में अगला है आपके स किस राज का सास्प्रे निर्त है राइट हो दाएगा उत्तरपरदीश का टीपू सुल्दान की राजदानी कौन सी थी तो स्री डंग पटनम चाइना में सब्द किस खेल से पड़ी उत्ता है तो क्रिकेट में सबसे कठोर पदार्त कौन सा है मेरे पहरे भाई तो हीरा सबसे कार्बन का सुद्धतम रूप माना जाता है अगला आपके सामने कि डाइनमाइट का विसकार किस ने किया था तो अलफरेट नॉबल नहीं बिस्मिल्ला खान का संब्द जो यह किस वादियंत्र से है तो सानाई से आसकर प्रसकार का संब्द जो एगाई जे किस थेत्र से तो जलियवाला बाग में गोली मारने का आदेश की जनरल ने दिया था तो गाईचर जनरल डायर या इनका पूरा नाम है माइकल ओडायर ने पढ़ना का प्राचिन नाम क्या है तो यह पादल पुत्र सभी जानती होंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा पादल पुत्र बांधि पूरा अभ्यारण कि स्राज में से सेते करना तक भी विचन का विचकार रेट्यूट किस ने यह तो इंडली के निवासी ओनी नहीं किस नागेंड रचा ANYगलेढमаг में पाया प्योग में पाया जाने वाला चिनी यह पाया जाता है तो यह पाया जाता है मेरी पैहर सुख्रोज़ के रूप में प्रथम भारते चंद के निर्माता कॉन थे दादा साह Oak ते अगला की एक मिनट को ओपर कले इसको थोड़ा सा सा चलू आज हमकी कौन से बक्दी भाध के राष्टपती रह चुके तुराइट हो जाएगा फकुरुद्दीन अली आहमत बिल्कुल सही हो जाएगा अगला पुस्तक वाल एंड पींस यह पुस्तक किसने लिखी तुराइट हो जाएगा लियू टॉल श्टाइन अगला के सामने मुद्दध फर्थम फुस्तक के लिख農 हाएगा आत्माराम पांड टॉराध शर्माट कि थोड़ा कि एक मिनिट एक मिनिट है कि चलो कि महाराष्ट के प्रथम वक्ष मंदरी कौन थे वाई भी चौहान बिल्कुल राइट होगा बात्रा मैंचेस्टर किसे का जाता है आहमदाबाद को बिहार गासो किस नदी को का जाता है कोशी को प्रतवी का मात्र प्राक्रितिक उपग्रह कौन सा मेरे पहले वही तो चंद्रबा आफ चाओथ नामक कर जो एकिसके दरा लगा गया घुbad लाथुके डारा उर सही क्या है अब आपको यहाँ पर बतादा मुखल बाशाओं का सही क२्छा। Umm इसके बाद हुमायू, सेर सासूरी, इसके बाद इसलाम सासूरी उसके बाद हिमायू, फिराए हैना और यहां पर मैं आपको एक बात बता दूँ, माफ करना है मेरे भाई इस question में tapping mistake की गई है question number 764 में क्योंकि guys यहाँ पर मैंने बहुत ही कुछ ज़्यादा tapping इसमें mistake कर दिये तो इसके लिए माफ करना है यह question मैं skip कर रहा हूं ठीक है अगलाय के भुदान आंदोलन जोहे किस ने शुरू किया था सहीं हो जाएगा आपका बिनोंबा भाविने भाद में अंग्रेजी सिच्छा के कि नाम से کिसे जाना जाता है इसे समंधित हैं तो ये समीदान के प्रारूप समीती के चेर में। कौन से दॉक्टर भीम हैं। स्रिलंका की जो मुद्रा है वो कौन सी है तो वह स्रिलंका ही रुबया अगला की डिस्कवरी आफ इंडिया रामकुस्ता किसे ने लिखी जवाहनला लेहरूने गुट्वकसन की कोज किसने की थी तो न्यूटन ने की थी सराइजयक न्यूटन अगला आपके सामने की कौन सा राज्या भारत की सबसे पूर्वी भाग पर इसी थी थे सही अंसर हो जाएगा अपकाव हो जाएगा अनुनांचल प्रदेश में होता है कौन सा देश नातुला दर्रा की पार है सही हो जाएगा चीन अगला आपके सामने की प्रतवी के नजदीक वायु मंदल की सबसे निचली परत तो वह चोब मंदल बारते सेना में बिजयंत ना चाहिएगा दिल ली में अगला आपके सामने की जयपूर की असथापना तो आपका आपका असम्था प्रक्षायाथ का प्रतर स्टियमा मंगाल की सहर में जनतर मंतर इस्टित्ऊ में पारे में तृया दिल्ली में अगला आपके सामनेे की जैपुर की अस्थापना किस ने की थी इसका अंसर आपको पताना है जैपूर की अस्थापना किस ने की थी तो आमेर किराजा सुवाय जैसिन नीकुन्हें बारते समिदान में पहला संसुंधन कफ किया गया 1951 में bewlarand कफ किस्खिष सéo stoveall से है अगला की भाद के पहले कानून मंत्री कौन थे डॉक्तर नियों पर बेटकर अविज्ञान सकुन्तरम के लेका कौन थे मेरे बाइक काली दास कि दिवस कम बनाया जाता है एक मैं को दिवस मनाया जाता है ठीक है अगला की ओडिसी जो है किस राजिका साज्ट्रे नेते है तो यह औरी सा कहा है फाकडा बांद किस नदी पर बनाया गया तो यह बनाया आठ सो कॉइस्ट्र आपके और बचे हैं ठीक है वह भी कंप्लीट हो जाएंगे चिलता ना करो वहिया और जल्द आपके वह प्योंप्लीट तो अपने लक्ष पर नज़र रखो और अपनी मेहनत प किलोमेटर जो है भाद कर छेटर फालाई और चेटरफल के द्रिश्ट से भाद जोए गाई जिए बिश्व में साथमें अस्तान पर आता है यह भी याद रखना अमेरिका ने जापान के हीरो सीमा पर पर मालूबं जो ही कब गिरा था मेरी पैरे भाई तो याद रखना कब चुनाव में कौन ओट डालता है तो संसत तता राज्जी के विदान सबाव के लिए राष्ट पती के चुनाव में ओट डालते हैं हर्याना के पहले राज्जी पान कौन थे तो राइट हो जाएगा अपको धर्म बीर उत्री दुरुप को दच्छन दुरुम में मिलाने वा अगला मंदिल से उतरते समें स्टीडियो तो उतरते समें आतुरामगोर से कि दारा महत्मा गाली जी की मृत्यू कर दी गए थी तीस जनवरी उनिस सो अनकाली इसको अगला कुश्चन आपके सामने है कि भारत में कौन सा अनाच सबसे ज़्यादा खाय जाता है तो सबसे दिल्वाला का मंदिर किस धर्म से समंदीत है सही हो जाएगा जैन धर्म से है राइट जैंद्रम हीरा कुणडबांद किस नदी पर बनायाता है महा नदी पर दिल्ली में इस जम्व मस्जित का निर्माड किस ने करवाया था मेरे पैरे भाई याद रखना साहा जहाने सांति ये डेरी अनुसंदान संसान कहा है तो हरियाना के करनाल में है याद रखना मेरे प्यारे मित्र याद रखना आपसे पूछा जा सकता है ठीक है अग्ला की भगवान बुद्यद्वारा साइनाथ में दिया गया जो पहला परबचन है यह बहुत धर्म में क्या कहलाता है यह मेरे प्यारे मित्र याद रखना धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है आपसे यह पूछा जा सकता है वायू सेना दिवस कम मनाया जाता है राइट हो जाएगा आपका वह जाएगा आठ अक्टूबर को ठीक है कम मनाया जाता है आठ अक्ट तो यह गाइस हर्याणा की पानी पत में अगला हाली में किस राज में किस राज से अलग करके तेलंगाना राज बना है तो आंध्रपडेश बना है जानती हुँ हाली में नहीं बहुत दिन हो गये भाद की प्रस्चमी तड़ पर कौन सा सागर है रहेट हुजाएगा अरब आए गाइस यह फ्रांस की राजधानी पेरिस में है बिश्चुब्यापार संगटन की अस्थापना कवी 1995 में शिक्सा की जो किया गाइस किंडर गायटन पद्दती है यह किसकी रेने सही हो जाएगा फ्रोबेल की NCERT NCERT की अस्थापना कवी 1961 में तान सेन किसके दरबार दकी संगीत अकबर के कॉन चाहरत चं contemporary अकबर का संद्दर छक्रा राइट हो जाएगा आपका मुझाह वै Caesar M. और पंडित रवी संक्र का समंद की से हैं सही हो जाएगा सिठाड से अगला की पइनल्टी कोatta का समंद की स्खेल से सही हो जाएगा सब्षय का Hill को कि मुद्रा कौन सी रूस की मुद्रा करें याद रखना है इसका हो जाएगा रोबल यह कोईश्चन आपके एक्जाम में आ सकता है तो इसको याद रखीगा अगला आपके सामने सिंदु गाटी सब्धा कि जो प्रिशिद्वंदरगा है यह कौन सा था लूतर यह कुईश्चन आपको तीन बारा आया है का लर्ग क्योंकि यह कुईश्चन आप क्लि मिला करके कितने तिर्थंग कर वे चौबीस में गहां स्थाफ़ा सब्सक्राइगा था ठीक है इसे भाज़न अगर आपको अगरा शेंयोगे चैनल अगरा है तो अगरा कि गहां मावीर्ट जौ जयन धर्म में से समंधिते कौन से तीर तंकर थे थे तो 24 मे थे या पिरंतिम थे पात की पहली महिला राश्टपती कौन है प्रतिवा का अगरा आपके सामने कि कितने अच्छे हो तेमित ढोलकल एरिया नेट्वर्क मैन का पूरा नाम और वैन का पुरा नाम है वह है वाइड एरिया नेटवर्क यह तीनों आप याद दिखेगा गौतमभुत के मृत्यूं कहां हुई थी कुछी नगर में गोवा पुर्टगाली सासन से कवा जाद हुआ तो यह हुआ था गाइस सरूप अंग्रेजों का बंगाल विहार और उडिशा पर अधिकार हो गया था तो यह बक्सर का युद कब हुआ था सन 1764 में रेगुलेटिंग एक्ट कब लागू हुआ सन 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट लागू हुआ था अगला आपके सामने 1857 की क्रांती के बाद अंग्र गांडी जी डाख्चिल अफटीका में भारत रैट यहीं सु स्थाने बहात की पहनी बोनती फिल्म थी अगला चेद्रफल की द्रिष्टी से भाद का विश्में कौन सा स्थान है सही हो जाएगा साथमां जनसंक्या के द्रिष्टी से तो दूसरा अगला आपके सामने हैं कि भात की असलिय सीमा कितनी है सही हो जाएगा 15200 किलोमेटर भारत का पूर्व से पक्सिन तक बिस्तार कितना है या दखेगा यह कितना है 2933 अगला आपके सामने कि तिरंगे जंडे को सम्मिदान सभा ने कब राष्टी जंडे के रूप में अपनाया यह अपनाया था 22 जुलाई 1947 को जन्गर्मन को सम्मिदान सभा ने राष्ट गान कब गोशित किया 24 जनवरी 1950 को राष्टगीर भी इसी द अगला आपके सामने 1784 में कोलकाता में किसने एस्याटिक सोसाइटी की असापना की थी ब्लियंग जोंस ने की ती यादखना वैंकों का राष्टी करण कप किया गया 202169 में कि संभिदान संसोंदन के द्वारा यह उसले करके 14 वर्षत कि स्क्षा का जिकार इस शृष्टना को संभिदान संसोदन हटा दिया गया कोसे इस्सें संभिदान संसौंदन द्वारा च्क है अगला कुशन है कि 23 डिग्री 5 मिनेट उत्री अक्षांस रेखा क्या कहलाती है सही हो जाएगा करकरेखा ससस्त्र सेना जंडा दिवस कम मनाया जाता है तो 7 डिसंबर को भारत पाक सीमा रेखा किस नाम से पुकारी जाती है तो भारत और पाकी सीमा रेखा को रेड क्लिफ और भारत चेन तो मेक मौहन अगला भारत में एक मात्र सक्रिय जौल मुखी कहा है तो बैरेंदीप जो की आनमार्दी को बैरेंदीप में पड़ता है अगला की किस भारती राज्य की दो राज़दानिया है तो जम्मो कश्मीर की अमेरिका ने कौन सा राज्य आठासर सरसट के रूप में रूसी से खरीजा था तो वो था अलास्का विस्टो भी कलांग दिवस का मने आ जाता है तीन दिसम्बर को होक मैं कब किस खेल से समंदी थे अगला की नवगठी तेलंगाना राज्य का पहले मुख्यमंतरी कौन थे राइट हो जाएगा आपका चंद्र सीकर सबसे बड़ी है मैं मारिया फिर वर्मा की मुद्रा कौन सी है क्यात है मौसं समंदीत परिवतन हुआ मंदल की इस प्रत में होते हैं चोग मंदल में होते हैं याद रखना संसार का सबसे बड़ा सागर कौं सा तो दक्छिट चीन सागर संसार का सबसे बड़ा गक२हांघ गौतम बुदु दौरह 29 वर्स की आयू में ग्रेता की घटना क्या कहलाती है महाविरिस कर्मण कहलाती है और गाइस इसका प्रतीक क्या है अगर आप पाल और भूटान से मिलती है सही हो जाएगा आपका सिक्किम नातुलागर्णा भात की किस राज में तो राइट हो जाएगा आपका सिक्किम में 1912 में अलहिलाल समाचार पत्र किसने शुरू किया मौलाना अवलकलाम आजात के दौरा शुरू किया गया था महान चिकिस्तक जो थे हैं चरग यह किसके दरवार में रहते थे तो याद अखना मेरे प्यारे भाई कनिस्क और कनिस्क के साशनकाल में ही चौथी बौद्ध कथी हैं इसके पहले ही संगितर तो कुंदल्वन कसमीर में ही तो आहां रखना मेरे फ़ногा कुंदल्वन कस्मीर में आजात की गही क्वारे में घृतिसर्वीत के साशनकाल में औध के सबसे लंबा राजमार के नाम से भी जानते हैं वहांशी से लेगर के कंड्या कुमारी तक है अगला के संग्मर्मर् किसका परिवर्थित रूफ है यह देखो परिवर्थित किस तरीकी से लिए थोड़ा चुना पत्र का परिवर्थित रूफ है आप से पूझा जा सकता है याद अधना विश्योभ्यापार संगठन स्विजर लैंड की जो जैने वहां पर रहे चोड़ी सामने क्या करना है कि केरल के तटकों क्या कहते हैं राइट हो जाएगा माला बार तट अगला कि जैन्द अवेस्था किस धर्मे की धार में कुछ तक है सही हो जाएगा पार्शी की पादकराश्ट कहां सबसे पहले कब गाया गया था 1911 में कॉंग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन अगला के सामने मेरे पहले भाई कि पानी का रासानिक सोत्र क्या है यह गाइस ही रा याद रखना प्रकृत में पाय जाने वाला कटोर्दम पदार्थ कौन सा है तो यह ही रा अगला कि समुद्री जल में लमण की अवसत मात्रा कितनी हो थी तो यह आपके थी पॉइंट फि का सा सकता थी के और है इस अनुन है भात फजो आक्मर किया यह तो र्याइट होगा यह यह पर 326 20 community का मतलब हुता है मेरे पहए इसा पुर्व आई इससन देडर समीदान को सम anonymous समय लगा था तो साल 11 18给我 की समय भी अगला when के सामने क्वेशन है कि भारते सम्मिधान में मौलिक करतब्या किस देश के सम्मिधान से लिए गए यह आपके अग्जाम में या सकता है इसका आपको बताना है और मेरे पैरे भाई अगर आपने अभी तक क्लास खुल लेगी नहीं किया तो एक बार लाइक जरूर कर दीजीग देखो भारते सम्मिधान में मौलिक करतब्य जोए किस देश के सम्मिधान से लिए अमेरिका के सम्मिधान से सम्मिधान की कि सधारा के अंतरगत राज्य पाल किसी भी राज्य में राश्टपती सांसल लगाने की सिफारिस करता है धारा 356 की अंतरगत प्रोटान की कोच किस सब्सक्राइब आपको वीडियो के लिचे कमेंट करके बताना है कि जो आर्थ सास्त्र नामक पुस्तक है चलिए नहीं मैं आपसे यह कोईशन यह पूस्ता हूं कि जो एंडी का नामक पूस्तक है इसका आंसर आपको बीडियो करें और आफलाइन कमेंट करके बताना है तो मेरे पैरे भाई हमने आपने 900 कोईशन को कंप्लेट कर लिया आई फोप मेहनत अच्छी लगी होगी दिखो खुद को समझ कर जीना मेरे पहारे भाई यह आपके अंदर है निश्चे देख कि आप अपने मंजिल तक बहुत जल्द अपने मंजिल तक पहुंच जाएंगे तो मुश्किलों से कहे दो उल्जा ना करें हमसे हमें हरहाल में जीने का होना राता है मेरे भाईया बहुत अच्छी बात रिखी गई ह में हमारे हिसाब से ठीक है और यहां बात मैं आपको और यहां पर अपर बता है कि जो भी यहां पर मैंने सब्सक्रीशे हैं क्लास यह भान करती हैं मेरे पहरे भाई मैंने आपके 900 को कंप्लेट किया मेहनत कैसे लगी आप कमेंट में जरूर बताना और मैं आपसे एक बात और कहना चाहूंगा कि अगर कहीं कोई questions में तुरुटी हो गई हो या टैपिंग में गलती हुई है और अगर किशी questions को मैंने गलत बोल दिया तो इसके हम ह panelists क्लास आपकी लंभी थी तो फोड़ी बहुत गलती हो सकती है सबूर करना कर गारो जो जो इनधाव कर दी घृषप गयोगी तो झाबो कर दीजेगा और गाइस आपका सुझाओ ढवंत्रित है आप अगर कोई सुझाओ देना चाहते हैं तो कमेंट में सुधाओ दे सकते हैं मेहनत कैसी लगी वीडियो के निचे कमेंट में जरूर बताना अच्छी लगी है तो लाइक करके ही जाना गाइस इस वीडियो को अपने मितन तक शेयर कर देना और इसे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा चैनल पर पहली बार है तो एक जरूर की जा बेटेन रही है और गाइस जो कहा गया है कि उठो जागो और तब तक नड़को जब तक अपने लक्ष की प्राप्ति ना हो जाए इस बात को ध्यान रखेगा और आगे बढ़ते रहेगा अब सरकारी नोकरी पाना हुआ और भी आसान अब आपका सपना होगा अपना जी हाँ अगर आप किसी भी गवर्मेंट जॉब जैसे यूपी पुलिस कॉंस्टिबल, असिस्टेंट ऑपरेटर, हैड ऑपरेटर या फिर रेडियो ऑपरेटर या यूपी लेकपाल या किसी भी गवर्मेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आप के लिए सुनेहरा मौका है आप यूटूब चैनल एकजाम गुरुजी भाई अर्विन सर के साथ जुलकर अपने तैयारी को और भी परफेक्ट बना सकते हैं इस चैनल के मादम से आपको फ्री लाइब क्लासेज, रिकॉर्डेट क्लासेज और गुर्ण्मेंट जॉफ की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिला करेंगे इसके लावा सारी क्लासेज की पीडिय अप, हैंडिटें नोट्स और बोक्स बिल्कुल फ्री में इसके लिए आप टेलिग्राम पर सर्च करें एक्जाम गुरुजी बाई अर्विन सर और फाइल वाली ऑप्सन पर क्लिक करके हर एक क्लास की पीडिय अप, हैंडिटें नोट्स एवं बोक्स को बिल्कुल फ्री में पा सकते हैं गाईज अगर आप मुझे इंश्टेग्राम पर फालो करनाचा जाते हैं तो इंश्टेग्राम पर सर्च करें अरविन डिजय सवाल टिरिपल जीरो और वहां पर भी मुझे डि-ेम कर सकते हैं कोई भी समचे आए तो वहां पर भी आप मुझे संपख करना चाते हैं तो संपग कर सकते हैं इसके लबाँ अगर आप फेस्बुक पेज को लाइक करना चाहते हैं तो एक्जाम गुरुजी बाई अरविन सर के नाम से फेस्बुक पेज है उसको भी आप लाइक ए मफालो कर सकते हैं तो मेरे पैरे भाई वैन आप जुड़े रहें एक्जाम गुरुजी बाई अरविन सर के साथ क्योंकि अब आपको सपना होगा अपना एक सीट कंफर्म है अब की बार सरकारी नोकरी तुम्हारे हाथों में होगी